ये है पांचवा अध्याय। आप इसका नाम पढ़ेंगे, इसका नाम है अध्याय पांच, कर्म योग कृष्ण भावना भावित कर्म। इस तरह से इस अध्याय का नाम है। तो आप बोलेंगे कि पहले ही karmayoga तो हो चुका है, तो दोबारा से karmayoga का टॉपिक क्यों? ऐसा इसलिए है, दो बार आप देखेंगे karmayoga आएगा। अध्याय तीन भी karmayoga है और अध्याय पांच क्या है, कृष्ण भावना भावित karmayoga. दोनों सेम ही है, केवल इसमें वर्ड ऐड कर दिया, ये भी karmayoga ही है। दोनों में डिफरेंस क्या आता है? ये बहुत बड़ा डिफरेंस है। तो पहला वाला जो है अध्याय नंबर तीन, उसमें बताया गया karmayoga में कि कैसे हम अपने आए कर्मों को भगवान के लिए लगा सकते हैं। अब इसमें डिटेल में बताया जाएगा कि उन्हीं कर्मों को कृष्ण भावना भावित कैसे बनाए। कई बार लोग बोलते हैं कि मुझे समझ नहीं आता भक्ति करें या कर्म करें। अगर भक्ति छोड़ देंगे तो कर्म करते रहेंगे, तो हम संसार में हम ऐसे ही जीते रह जाएंगे कष्टों से। और अगर केवल और केवल भक्ति करेंगे, कर्म छोड़ देंगे तो खाएंगे पिएंगे क्या? ऐसा क्वेश्चन हर कोई करता है। तो आपको ये अध्याय पढ़ के पता चलेगा अपने कर्मों को हम भगवान के कैसे समर्पित कर सकते हैं। तो इसलिए इसका नाम ही यही है, कृष्ण भावना भावित karmayoga. तो हम स्क्रीन शेयर करते हैं दोबारा से। ये है पांचवा अध्याय, पहला नंबर श्लोक। इसका हम पहले श्लोक से स्टार्ट कर रहे हैं। अभी हमने चार अध्याय पढ़ लिए हैं, ये पांचवा अध्याय है। तो इसमें सबसे पहले प्रश्न पूछने जा रहे हैं अर्जुन। अब इसमें कॉन्वर्जेशन में आप देखेंगे दो ही लोग हैं और कोई नहीं है, अर्जुन और कृष्णा। ये कहाँ चल रहा है? कुरुक्षेत्र में। तो देखो बैटल फील्ड में क्वेश्चन पूछा जा रहा है, कहीं घर पे नहीं पूछा जा रहा। ऐसा नहीं है कि जूम क्लास हो रही थी, भगवान कृष्ण जूम क्लास में आंसर कर रहे थे, भगवान कृष्ण ने रणभूमि में बताया। और यही बात एज इट इज जो है वो बताई संजय ने धृतराष्ट्र को हस्तिनापुर में। इस तरह से आता है, अर्जुना उवाच, अर्जुन के अर्जुन ने कहा, संन्यासम कर्मणाम कृष्ण पुनर्योगम च शंससि यत् श्रेया एतयो एकम तत्मे ब्रूहि सुनिश्चितम। तो आप देखेंगे एक एक श्लोक को यहाँ पे जो ब्लू में लिखा है, ऊपर वाले श्लोक को यहाँ पे डिवाइड करके लिखा गया एक एक वर्ड को। इस तरह से याद इजीली हो जाता है, आप पढ़ना इजी हो जाता है, इसलिए हमारे को शब्दार्थ दिए हैं। अब आता है ट्रांसलेशन पढ़ेंगे। अर्जुन ने कहा, हे कृष्ण, पहले आप मुझसे कर्म त्यागने के लिए कहते हैं और फिर भक्ति पूर्वक कर्म करने का आदेश देते हैं। अब ये कितना कंफ्यूजन है। अर्जुन कह रहे हैं कि पहले आप कह रहे हो कर्मों का त्याग कर दो, बुरे कर्मों का त्याग करो, और फिर कह रहे हो कि भक्ति पूर्वक कर्म भी करो। क्या आप अब कृपा करके निश्चित रूप से मुझे बताएंगे इन दोनों में कौन अधिक लाभप्रद है, क्या बेटर है?
भगवान से पूछ रहे हैं अर्जुन, कर्म त्याग करने के लिए कह रहे हो पहला, दूसरा फिर कह रहे हो भक्ति पूर्वक कर्म करो, इन दोनों में से क्या बेटर है? तो आइए नीचे तात्पर्य में हम पढ़ेंगे। Bhagavad Gita के इस पंचम अध्याय में भगवान बताते हैं भक्ति पूर्वक किया गया कर्म शुष्क चिंतन से श्रेष्ठ है, यानी कि शुष्क ड्राई चिंतन, ड्राई नॉलेज से श्रेष्ठ है। भक्ति पथ अधिक सुगम है, भक्ति ज्यादा अच्छा है ज्ञान मार्ग से, क्योंकि दिव्य स्वरूपा भक्ति मनुष्य को कर्म बंधन से मुक्त करती है। द्वितीय अध्याय में आत्मा तथा उसके शरीर बंधन का सामान्य ज्ञान बतलाया गया है। उसी में बुद्धि योग अर्थात भक्ति द्वारा इस भौतिक बंधन से निकलने का भी वर्णन हुआ। तो ये दूसरे अध्याय में बता रहे हैं कि उसमें क्या है, आत्मा का ज्ञान। अब आता है तीसरा अध्याय, इसमें क्या बताया गया, ज्ञानी को कोई कार्य नहीं करने पड़ते, ये इसमें बताया गया। और चौथे अध्याय में, फोर्थ चैप्टर में बताया गया, भगवान ने अर्जुन को बताया है कि सारे यज्ञों का पर्यवसान ज्ञान में होता है, किंतु चतुर्थ अध्याय के अंत में भगवान ने अर्जुन को सलाह दी कि वह पूर्ण ज्ञान से युक्त होकर उठ करके युद्ध करे। अब देखो कितना कंफ्यूजन है। अगर आप पढ़ोगे Bhagavad Gita खुद से, कई बार हम कहते हैं समझ नहीं आ रही, समझ नहीं आ रही, इसलिए समझने के लिए हमें क्लासेस में जुड़ना चाहिए। जब हम सुनते हैं तो कई सारी चीजें जो हमारे डाउट होते हैं वो मन के क्लियर होते हैं। चैप्टर वन क्या था, अभी उसमें केवल अर्जुन अपने प्रश्न पूछ रहे हैं, अर्जुन लड़ना नहीं चाहते, आसान शब्दों में हम बताएं तो। दूसरे अध्याय में क्या था, आत्मा का ज्ञान। उसमें आप देखेंगे सारे श्लोक आत्मा से रिलेटेड है, आत्मा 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 आत्मा। थोड़ा बहुत भक्ति योग के बारे में है, पर मोस्टली सब आत्मा का ज्ञान है कि हम शरीर नहीं है, हम आत्मा। तीसरा अध्याय जो कि आता है karmayoga. karmayoga में बताया गया कि अपने जो भौतिक कर्म है उनका त्याग कैसे करना है, ये बता दिया। और चौथे अध्याय में भगवान ने बताया दिव्य ज्ञान, कि दिव्य ज्ञान क्या है और इस ज्ञान को लेते हुए भगवान समर्पित कैसे करना है कर्म। अब एक तरफ भगवान कह रहे हैं कर्म छोड़ दो, एक तरफ कह रहे हैं करो। अभी कितनी कंफ्यूज स्टेटमेंट है। अगर आप देखो, एक तरफ छोड़ने के लिए कह रहे हैं, एक तरफ करने के लिए कह रहे हैं। एक तरफ कह रहे हैं अर्जुन को ये लोग शरीर नहीं है, ये आत्मा है, और एक तरफ कह रहे हैं उठो और युद्ध करो। अगर देखा जाए तो भगवान के सारे जीव हैं, भगवान कह रहे हैं सारे जीव आत्मा मेरे अंश हैं। जब भगवान के अंश हैं तो फिर लड़ने को क्यों कह रहे हैं, अपने ही भाई बहनों से लड़ने को क्यों कह रहे हैं? इस तरह से पता चलता है। अब यहाँ पे बताया जाएगा, ये अर्जुन का क्वेश्चन है जो कि अर्जुन इस दुविधा में थे। अब यहाँ पे भगवान कृष्ण उनको उत्तर देंगे कि क्या इसका आंसर होना चाहिए। ये है पांचवा अध्याय, दूसरा नंबर श्लोक। श्री भगवान उवाच, यहाँ पे आता है, श्री भगवान ने उत्तर दिया। देखो यहाँ पे आ रहा है सेकंड श्लोका में, आप इसको पढ़ेंगे। सबसे पहला वर्ड आ रहा है संन्यासः कर्म योगः च निश्रेयस करौ। आगे भगवान कहते हैं उभौ तयो तु कर्म संन्यासा कर्म योगा विशिष्यते। अब देखो सन्यास वर्ड आ रहा है। सन्यास का मतलब क्या होता है? कई बार लोग सोचते हैं ऑरेंज कपड़ा पहनना सन्यास है, मगर भगवान ने क्या बोला? कर्म का परित्याग, ये सन्यास कहलाता है आसान शब्दों में। और यहाँ पे भी देखो क्या लिखा है, कर्म सन्यास का मतलब सकाम कर्मों से त्याग। यानी सन्यास का अगर कुल मिला के मतलब देखा जाए तो त्याग ही है। अब वो क्या त्याग है इसके बारे में हम यहाँ पे पढ़ेंगे। तो भगवान बता रहे हैं अब अर्जुन को उत्तर देके, अर्जुन ने जो क्वेश्चन किया उसका भगवान आंसर करेंगे। ये हमारा भी होता है, केवल अर्जुन का नहीं है। भगवान ने उत्तर दिया, मुक्ति के लिए तो कर्म का परित्याग तथा भक्तिमय कर्म योग दोनों ही उत्तम है। मुक्ति के लिए तो दोनों ही अपनी जगह पे बेस्ट हैं, ऐसा नहीं कि केवल भक्ति बेस्ट है और त्याग करना इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पे बताया जा रहा है मुक्ति के लिए तो कर्म का परित्याग तथा भक्तिमय कर्म यानी भक्तिमय कर्म योग दोनों ही उत्तम है, कि किंतु इन दोनों में से कर्म का परित्याग से भक्ति युक्त कर्म श्रेष्ठ है। देखो भगवान यहाँ पे कह रहे हैं, एक तरफ भगवान ने पहले कंफ्यूज करा, अब भगवान कह रहे हैं कि क्या बेटर है, कर्मों का त्याग कर दो या भक्ति करते हुए कर्म करो। आपको क्या लगता है क्या अच्छा है? भगवान यहाँ पे कह रहे हैं भक्ति पूर्वक कर्म करना श्रेष्ठ है। केवल कर्म छोड़ देना कि मैं तो भगवान का ज्ञान ले रहा हूं, अब मुझे जरूरत नहीं है, मैं Bhagavad Gita पढ़ने लगा हूं। Bhagavad Gita पढ़ के व्यक्ति कैसा हो जाता है? घरेलू हो जाता है, व्यक्ति को कहीं जाने का मन नहीं करता। ऐसा नहीं है। देखो भगवान, आप उन किसी की भी बात को आंसर कर सकते हो। लोगों का भी यही क्वेश्चन रहता है कि भक्ति करूं या कर्म करूं। तो भगवान ना तो ये कह रहे हैं कि कर्म बंद कर दो, कि कर्म बिल्कुल हटा दो, आपके लिए कर्म नहीं है, आप घर बैठो और एंजॉय करो। भगवान ने इसके लिए सलाह नहीं दी। भगवान ने कहा आप कर्म करो। और दूसरी चीज भगवान ने क्या कहा, कर्मों का परित्याग भी करना है, मगर कर्म कैसे करने हैं? भक्ति पूर्वक। तो वो वाले कर्म नहीं करने जो हमारी इंद्रिय तृप्ति के लिए हो, यानी IT के लिए हो, अपने आंख नाक कान इन सबको सेंसेस को एंजॉय करने के लिए हो। मान लो आंखों के लिए हम अच्छी सी मूवी देख रहे हैं, या कोई अच्छी सी हमने कोई वेबसाइट खोली, उसको स्क्रॉल करना स्टार्ट किया, अरे देख क्या लग रही है, सुंदर लड़की है, तो ये भी तो एक तरह से कर्म योग है।
आप अगर देखो karmayoga, अगर नॉर्मल karmayoga की हम बात करें तो ये भी तो karmayoga ही है। मैं फोन चला रहा हूँ, उसमें मैं सोशल मीडिया चेक कर रहा हूँ, स्क्रॉल कर रहा हूँ दो घंटे तक, बोला मैंने प्रभु जी karmayoga करा है। अब ये भी कर्म कर रहा है। एक दूसरी जगह भक्त है जो फोन चला रहा है, उसने वहीं पे खोला हुआ है, मान लो वेदा बेस डॉट कॉम या Bhagavad Gita या कुछ और खोला हुआ है, और ऐसे ऐसे करके वो स्क्रॉल करके पढ़ रहा है। इन दोनों के उसमें क्या फर्क है? एक अपने इंद्रियों को सेटिस्फाई कर रहा है, आंखों को, यार कितनी सुंदर है ना ये लड़की, देख कितनी सुंदर लग रही है। और दूसरा अपनी आंखों से भगवान का या तो दर्शन कर रहा है या भगवान के बारे में पढ़ रहा है। दोनों में डिफरेंस है। इसलिए भगवान ने क्या बोला, कर्मों का त्याग नहीं करना है, भक्ति पूर्वक कर्म करना है। इसको और एक अगर आप देखो जनरल नॉलेज में सन्यास का मतलब क्या होता है? ऑरेंज कपड़े वाले बाबा जी हैं, गुरु जी हैं, ये सन्यासी है। जनरली लोग यही मानते हैं, ऑरेंज कपड़े वाले बाबा जी सन्यासी, हमारे गांव के मुखिया सन्यासी, ऐसा बोल देते हैं। मगर ये सन्यासी नहीं है। सन्यास का असली मतलब है कर्मों का त्याग। अगर सान, आसान शब्दों में बोले, कर्मों का त्याग करना सन्यास है। ऐसे तो कई लोग हैं। आप बोलोगे कर्मों का त्याग तो भिखारी ने भी कर रखा है, वो भी तो सन्यासी हुआ। देखो यहाँ पे कर्मों का त्याग का मतलब, आप सन्यास का मतलब ये मैं नहीं बोल रहा, Bhagavad Gita में लिखा है, सन्यास का मतलब कर्म का परित्याग। सिंपल सा, आप अपने कर्म को छोड़ दो, ये सन्यास है। ऐसे ही लोग बोलते हैं, छोड़ो घर बार चलो हरिद्वार। वहां पे जाके क्या करोगे? वहां पे जाके भी आप अपने आप को खाली नहीं बिठा सकते, तो काम हमारे को करना पड़ेगा। तो भगवान इसलिए इस बात को कह रहे हैं कि सन्यासी यानी ऐसा सन्यासी जो अपने कर्मों को त्याग कर दे, या अपना बैठा हुआ है बाबा जी बन के या वो बन के बैठा हुआ है, बोले मैं काम नहीं करूंगा। Bhagavad Gita सिखाती है आत्मा है, हम आत्मा है, शरीर के लिए क्यों करना, हम तो आत्मा है। Bhagavad Gita ये नहीं सिखाती। Bhagavad Gita में भगवान कह रहे हैं इससे श्रेष्ठ क्या है, भगवान के लिए कर्म करना, भक्ति पूर्वक कर्म करना। अब भक्ति पूर्वक आप क्या होगे, कैसे कर्म करूंगा? ऑफिस जाता हूँ, ऑफिस में तो मैं भक्ति पूर्वक कर्म नहीं कर रहा, ऑफिस में तो मैं जो भी कर रहा हूँ, एक कम व्यक्ति की कंपनी है, उसके सीईओ फाउंडर कोई और है, मैं तो वहां पे जॉब कर रहा हूँ या मैं बिजनेस चला रहा हूँ, मैं इसमें कैसे भगवान को समर्पित कर रहा हूँ अपने कर्म को? आप उससे जो इनकम कमाते हो, उस इनकम में से कुछ हिस्सा दे देते हो, ये लो प्रभु जी जन्माष्टमी दान, ये लो प्रभु जी गौ दान, ये लो प्रभु जी मंदिर दान, तो कुछ ना कुछ दान के लिए। अगर ऐसा नहीं, अपने घर में, आपके घर में जो भगवान है उनके लिए ड्रेस लेना, उनके लिए ड्रेस सीलना, उनके लिए कुछ नया लेके आना, झूला लेके आना, उनके लिए झूला बनाना, आप बहुत कुछ कर सकते हो। अपने पैसे, अपने जो आपने हार्ड अर्न्ड आपका मनी है, उसको भगवान की सेवा में लगा देना भी भक्तिपूर्वक कर्मी है। देखने में एक जैसा लगता है, एक आम आदमी ऑफिस जाता है, बिजनेस करता है, स्कूल जाता है, पढ़ाई कर रहा है, देखने में सेम लगेगा। वहीं दूसरा व्यक्ति है, दूसरे व्यक्ति और इसमें क्या डिफरेंस है? दूसरा व्यक्ति अपना आउटकम भगवान को दे रहा है, इसमें बहुत बड़ा डिफरेंस है। भगवान के लिए अगर आप करते हो, इतनी आपने मेहनत करी और आउटकम भगवान को दे दिया, क्या भगवान खुश नहीं होंगे? आप अपने फैमिली के लिए मान लो अर्न करते हो, अर्न करके आप अपनी मदर के लिए लाए, ये लीजिए माँ आपके लिए मैं साड़ी लाया हूँ, ये लीजिए सिल्क साड़ी, ये वाली सिल्क लीजिए, कांचीपुरम सिल्क, माता जी को खुश हो जाएंगे, अरे मेरे लिए साड़ी, तो अच्छा लगता है या नहीं लगता? आपके पेरेंट्स को अच्छा लगता है। अगर आपके लिए मान लो हमारे पेरेंट्स हैं, हमारे पेरेंट्स अगर हमारे लिए कुछ बाहर जाएं, और बचपन में आप सबने देखा होगा चिप्स लेके आते थे, हालांकि भक्ति में हम नॉर्मली बात कर रहे हैं, जनरल एक नॉलेज में, जब बाहर से कोई आता है चिप्स लेके आते थे, या रिश्तेदार आते थे और रिश्तेदार कोल्ड ड्रिंक लेके आ गए, चॉकलेट लेके आ गए, और आप बोलते हो चॉकलेट लेके आया, चॉकलेट, खुश हो जाते थे, एकदम से उछलने लगते थे। उसने अपना आउटकम का कुछ पैसा कहीं शॉप से लिया और हमारे को दे दिया, हमें खुशी हुई या नहीं हुई? हुई। ऐसे ही भगवान को भी खुशी होती है, क्योंकि सारा संसार ही तो भगवान का है, मगर भगवान के संसार में जो हमारा हार्ड अर्न्ड मनी हमने शरीर के थ्रू कर्म करके कमाया, उस आउटकम को भगवान को दे दिया, तो भगवान बहुत खुश होते हैं। भगवान कहते हैं ये मेरे लिए स्पेशल कर रहा है, इसने मेरे लिए बहुत स्पेशल किया है। तो ये डिफरेंट है, देखने में एक जैसा लगेगा एक भौतिकवादी और भक्त, मगर दोनों के कर्मों में डिफरेंस होता है, बहुत बड़ा डिफरेंस है। अगर मान लो आप घर से हर महीने पैसा कमाओ, पैसा कमा के अपने फैमिली वालों को एक रुपया ना दो, खुश होंगे आपके फैमिली वाले? मानते हो खुश होंगे? पैसा कमाया एक रुपया नहीं दिया, नहीं होंगे। मगर वही पैसा अगर आप दे दोगे खुश होंगे। अब केवल पैसों की बात क्यों करें, आप अपना तन से भी सेवा कर सकते हो। अगर आप अपने पेरेंट्स के लिए अपनी मदर का या अपने फादर का पैर दबाते हो, उन्हें अच्छा लगता है या नहीं लगता? अच्छा लगता है। मगर वहीं पे अगर आपका कोई बेचारा फैमिली वाला है, उसके पैर में दर्द हो रहा है और आप बोले अरे अपना मस्त रहो, अपने आप ठीक हो जाएगा, ऊपर वाला सब ठीक कर देगा, बोलो हरे कृष्णा हरे कृष्णा, बस इससे ठीक हो जाएगा, क्या उनको अच्छा लगेगा? उनको अच्छा लगेगा जब आप उनके लिए कुछ सेवा करोगे हाथ से। तो अपने तन से भी, अपनी बॉडीली इनसे भी आप सेवा पे लगा सकते हो खुद को। मान लो मार्केट जाना है, आपके पेरेंट्स बीमार हैं, या किसी के घर में कोई छोटा बच्चा बीमार है, पेरेंट्स को जाना पड़े और बच्चा रो रहा है, बोले कोई बात नहीं, भगवान को चले जाएगा, अल्लाह को प्यारा हो जाएगा, होने दो, कोई बात नहीं। ऐसा ही तो करना चाहिए। मगर हम करते हैं तन से सेवा या नहीं करते? और जिसके लिए करते हैं वो थैंकफुल हो जाता है, किसने ना मेरे लिए पता है किया था, इतना कुछ किया था। तो ये तो सोचो हमारे घर के फैमिली मेंबर्स हैं, किसी बाहर वाले के लिए करते हैं वो भी खुश हो जाता है।
मगर अगर आप भगवान के लिए करोगे, भगवान बहुत खुश हो जाते हैं। भगवान को खुशी मिलती है जब आप उनके लिए थोड़ा सा भी एफर्ट लगाते हो या उसका आउटकम देते हो। कोई मन से भी सेवा कर सकता है। मन से कैसे करोगे सेवा? आप चैंटिंग कर सकते हो, सबसे बड़ी, ये भी बहुत बड़ी सेवा है। शांति से बैठो, चैंट करो। बैठ नहीं सकते तो चलते हुए करो। बहुत तबीयत खराब है तो पीछे सहारा ले लो और तब कर लो बेड पे, अगर बहुत ज्यादा तबीयत खराब है, मगर कर सकते हैं। ऐसा नहीं है, भगवान को खुशी मिलती है। जो दो घंटे हम फोन में बर्बाद करते हैं, वही दो घंटे अगर भगवान को सोलह माला में चले जाए, भगवान खुश नहीं होंगे? कहेंगे अरे इसने मेरे को अपने दो घंटे दिए हैं, मैं कैसे ना मानूं, इसने मेरे को अपना दो घंटे समर्पित किया है, वो खुश होंगे। आप जब इससे दो घंटे कॉल पे बात करते हो, वो आदमी सामने वाला होता है ना, प्रभु जी बहुत मन में दुविधाएं थी, अब आपको बता के बड़ा अच्छा लग रहा है, बड़ा कूल डाउन लग रहा है। अच्छा लगता है या नहीं लगता? ऐसे भगवान को क्या चाहिए हमसे? कुछ नहीं चाहिए, पूरी सृष्टि उनकी है, बनाने वाले ही वही है, मगर उनको उन्हीं की चीज दे दो बहुत खुश होते हैं। एक बच्चा जब फादर के लिए, फादर से ही चीज लेता है और फादर को ही दे देता है, फादर को खुशी होती है या नहीं होती? एक बच्चा स्कूल जाता है, स्कूल जाते जाते मान लो कुछ ले आया, बाजार से खरीदा, बोला ये पापा के लिए लूंगा, और उसको ले आया, अपने पापा को पकड़ा दिया। फादर कहेंगे अरे वाह क्या बात है, मेरे लिए लाया, दिखाओ दिखाओ क्या लाया। हो सकता है वो चीज बहुत सिंपल सी हो, मगर फादर खुश होते हैं। तो ये तो सोचो, जब हम भौतिक संसार में हैं, जब एक व्यक्ति खुश हो सकता है तो भगवान क्यों नहीं हो सकते? आप थोड़ा सा भी टाइम दोगे, थोड़ा सा भी कुछ करोगे, उससे भगवान बहुत खुश होते हैं। तन मन धन कहीं ना कहीं आपको कुछ ना कुछ हर दिन सेवा भगवान की लगी रहना चाहिए। अगर आप भगवान को दोगे, वो चीज आपका परमानेंट अकाउंट बनेगा। तो इसे कहते हैं भक्ति पूर्वक कर्म। और एक होता है कि कर्म करना बस ऑफिस जा रहा है घर आ रहा है, ऑफिस जा रहा है घर आ रहा है, गधों की तरह जो हम चलते रहते हैं। एक होता है व्यक्ति बिजनेस कर रहा है, बस हाँ बस ये मैं बिजनेस लॉस है, डाउन जा रहा है, डाउन जा रहा है। तो आपको कुछ छोड़ना नहीं है, उसमें भगवान को जोड़ दो, लाइफ का केंद्र बनाओ भगवान को। आप भगवान को परिवार वाला ही नहीं मानते। अभी आप पूछो किसी भी भक्त से, आपके घर में कितने लोग रहते हैं, ज्यादातर लोग क्या बोलेंगे, मेरे घर में आ, मैं हूँ, मेरी मदर है और मेरी बहन है या भाई है और बस, और मेरे पापा हैं, बस चार लोग रहते हैं हम। इतना ही बोलोगे, तीन लोग रहते हैं, चार लोग रहते हैं। अरे भगवान आपके घर में है बेचारे ऐसे करके लड्डू गोपाल, उनका आप जन्माष्टमी कर रहे हो, जन्माष्टमी में आप उनके लिए फूल डाल रहे हो, इतना सब उनको नहला रहे हो, वो कर रहे हो, और भूल भी गए उनको। कह रहे सब कुछ देने वाला मैं और मुझे ही भूल गया, मुझे पत्थर मानते हो। इसलिए जैसी आपकी श्रद्धा आपको पत्थर दिखेगा, जिसको भगवान दिखेंगे उसको भगवान फोटो में भी नजर आएंगे, जिसको पत्थर लगेगा वो कहेगा पत्थर है जी, पत्थर है, बेकार आए। तो इस तरह से हमारा भाव भगवान के लिए क्या है यही पता चल जाएगा। इसी पे तो वर्क करना है। सारा भगवान की भक्ति भाव का विषय है। जो हम बाहरी रूप से कर रहे होते हैं ये तो धीरे धीरे इस लेवल तक बढ़ने के लिए है। इस लेवल पे हम पहुंचे, भगवान को अपने लाइफ में केंद्र बनाए कि हम हर कर्म भगवान के लिए करें, तब ये भक्ति पूर्वक कर्म बनता है।
और अगर नहीं करेंगे तो क्या होगा, इन कर्मों के बाद एक थोड़ा सा उसका फल मिल जाएगा, ज्यादा से ज्यादा कोई स्वर्ग लोक पहुंच जाएगा, और फिर नीचे डाउन डाउन डाउन, और उसको नरक लोकों में ले जाएंगे। कहेंगे आ गया एक बंदा, एक नया दूत आ गया, अब इसकी हम खिंचाई करेंगे, इसकी पिटाई करेंगे, क्योंकि यमदूतों को भी टास्क चाहिए, खाली तो नहीं बैठा रह सकता। एक पुलिस वाला है, बोले शहर में कोई चोर नहीं है, पुलिस वाले की कहीं ड्यूटी ना लगे, तो पुलिस के स्टाफ को क्या करेंगे, कम। ऐसे ही यमदूतों का स्टाफ भी कम होने लगता है तो उनको दुखी होता है, अरे आजकल कोई पाप नहीं कर रहा, कैसे लोग हो गए पृथ्वी में, कितना हरे कृष्णा चल रहा है, पृथ्वी में सारे के सारे लोग अधर्मी, पापी है ना, द्रोही और कृतघ्न, सारे लोगों को पकड़ो, एक एक पकड़ के लाओ, अच्छे लोग नहीं, हमें ऐसे ही लोग चाहिए, हमारे क्लाइंट चाहिए। तो वो वेट कर रहे हैं ऐसे लोगों का। इसलिए नॉर्मल जो ऐसा ज्ञान होता है ये काम का नहीं आएगा, ये सफिशिएंट नहीं है। प्रभुपाद जी देखो लिखते हैं यहाँ पे, इसी में लिखते हैं तात्पर्य में, आप इसको पढ़ेंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा इस श्लोक को पढ़ के। ये आता है भागवतम का, यहाँ पे श्लोक कोट किया गया है इसी तात्पर्य में। लोग इंद्रिय तृप्ति के पीछे मत हैं, वे ये नहीं जानते कि उनका क्लेशों से युक्त यह शरीर उनके विगत सकाम कर्मों का फल है। ये केवल हमारे, हमने कुछ कर्म किए हैं तो हमारे को ये मिल गया। यद्यपि यह शरीर नाशवान है, इस शरीर का विनाश होना तय है, किंतु यह नाना प्रकार के कष्ट देता रहता है। इस शरीर में केवल कष्ट ही कष्ट है। आगे पढ़ो, जब तक मनुष्य अपने असली स्वरूप के विषय में जिज्ञासा नहीं करता उसका जीवन व्यर्थ है। आप इसको पढ़ो, भागवतम में लिखा है ये, ऐसा नहीं है ट्रांसलेशन है भागवतम का, ऊपर श्लोक है, देखो इसको यहाँ पे दिया गया है। भागवत पांचवा स्कंद पांचवा अध्याय चौथा पांचवा छठा नंबर श्लोक इस प्रकार हुआ है। जब तक मनुष्य अपने असली स्वरूप के विषय में जिज्ञासा नहीं करता, आपको जिज्ञासा क्वेश्चन करना पड़ेगा कि मैं क्या करूं, मेरे को आगे कैसे बढ़ूं, उसका जीवन व्यर्थ रहता है, वो व्यर्थ अपना जीवन गंवा रहा है। और जब तक वह अपने स्वरूप को नहीं जान लेता तब तक उसे इंद्रिय तृप्ति के लिए सकाम कर्म करना पड़ता है, इस तरह से फंस और चलता है। और जब तक वह इंद्रिय तृप्ति के इस चेतना में फंसा रहता है तब तक उसका देहांतरण बार बार जन्म मृत्यु चलता रहेगा, यही चलता रहेगा बार बार। आगे यहाँ पे पढ़ो, भले ही उसका मन सकाम कर्मों में व्यस्त रहे, भले ही हो सकता है हमारे मन में अनेकों अनेक इच्छाएं रहे कुछ ना कुछ चीज को पाने की, और अज्ञान द्वारा प्रभावित हो, हो सकता है हम बहुत बड़े अज्ञानी क्यों ना हो, किंतु उसे वासुदेव की भक्ति के प्रति प्रेम उत्पन्न करना चाहिए। ये वासुदेव है, वसुदेव नहीं है, कृष्ण के पिता नहीं है, भगवान कृष्ण की बात हो रही है। केवल तभी वह भव बंधन से छूटने का अवसर प्राप्त कर सकता है। जब आप भक्ति में लगोगे तभी संसार से मुक्त हो पाओगे, नहीं तो ये ऐसे ही चला जाएगा जीवन।
आगे देखो यहाँ पे बताते हैं, यह ज्ञान ही कि वह आत्मा है, शरीर नहीं, मुक्ति के लिए पर्याप्त नहीं है। ये सफिशिएंट नहीं है इतना ज्ञान कि मैं एक शरीर नहीं हूं, मैं एक आत्मा हूं। ये सफिशिएंट ज्ञान नहीं है, ये इनकम्प्लीट नॉलेज है। कंप्लीट नॉलेज स्टार्ट होती है कि मैं जो हूं, मैं एक आत्मा हूं, और आत्मा क्या है? भगवान का अंश। अब इसका काम क्या है? एक भगवान है, भगवान की सेवा करना, तब ये कंप्लीट नॉलेज है। और वो सेवा में फिर लगना पड़ेगा, जिज्ञासा करनी पड़ेगी। अगर नहीं करोगे, केवल यही जान लोगे कि मैं आत्मा हूं, सफिशिएंट है, अब मैं अपने कर्म को त्याग कर रहा हूं, प्रभु जी हरे कृष्णा, मैं जीवन में आत्मा का स्तर पे पहुंच गया हूं, ऐसा व्यक्ति का कुछ नहीं होने वाला। प्रभुपाद जी कह रहे हैं ये सफिशिएंट ही नहीं है, इसलिए ये ज्ञान ड्राई नॉलेज कहलाता है। इस ऐसा ज्ञान ना लें, ज्ञान कृष्ण हो जिसमें उसको लें। ज्यादातर संस्थाओं में आत्मा के ऊपर ही ज्ञान दिया जाता है। बहुत संस्थाएं हैं, ब्रह्म कुमारी, आप उनको सुनोगे, वो क्या करते हैं, पार्कों में जाते हैं, कहते हैं हम आपको एक ऐसा ज्ञान देंगे जिससे आप अपने सारे कर्मों के बंधन से मुक्त हो जाओगे, और आपको क्या करना होगा, बस शांति से बैठ के पांच मिनट दे दीजिए, ऐसे करिए, हाथ को ऐसे करिए, हाथ अपने सामने अपने घुटनों पे टेकिए, और क्या बोलना है, ओ ओ। और लोग कहते हैं अरे वाह क्या सिखाया है इन्होंने, ओम का मंत्र उच्चारण, ओम सिखा रहे हैं, ओम की बात चल रही है यहाँ, तो बहुत बड़ी बात कर दी। ऐसा कुछ नहीं है, ये टाइम वेस्ट कर रहे हैं लोगों का। अरे ओम क्या है, भगवान कहते हैं मैं दिव्य ध्वनि में ओमकार हूं। भगवान Bhagavad Gita में कहते हैं, वो केवल आपको आपके कर्मों का परित्याग करना सिखाएंगे, बोल देंगे आप शरीर नहीं हो आत्मा हो। क्या करोगे आत्मा लेके, सड़कों पे घूमोगे क्या भैया, डराओगे किसी के घर में जाके हु, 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 हा, हा, हा। रात के घर में ठक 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 या खिड़कियां फोड़ोगे? ऐसी ऐसा ज्ञान का क्या करना, नकली ज्ञान का। अरे हम आत्मा है, हमारा काम है भगवान की सेवा करना। इसलिए सही रूप से ज्ञान लेना जरूरी है। कुछ भी ज्ञान ज्ञान नहीं होता। आगे हम बढ़ेंगे तो भगवान ने देखो कितना अच्छे से भगवान ने अर्जुन को आंसर किया, और ये आप सबके लिए भी, आप सबको लोग दिखा सकते हो। पांचवा अध्याय दूसरा नंबर श्लोक, कि कैसे हमें भक्ति पूर्वक कर्म करना चाहिए, और वो ऐसे ज्ञान से श्रेष्ठ है। तीसरा नंबर श्लोक आता है, ज्ञेय सा नित्य संन्यासी या न द्वेष्टि न कांक्षति निर्द्वंद्वा हि महाबाहो सुखम बंधात् प्रमुच्यते।
इसका अनुवाद आता है, जो पुरुष ना तो कर्म फलों से घृणा करता है, तो जो उसको कर्म फल मिल रहे हैं, अपने कर्मों को कल के उसके फल मिल रहे हैं, उससे घृणा नहीं करता, और ना कर्म फल की इच्छा करता है, इच्छा भी नहीं करनी, और जो मिल जाए उससे घृणा भी नहीं करना, वह नित्य संन्यासी जाना जाता है। हे महाभाव अर्जुन, ऐसा मनुष्य समस्त द्वंद्वों से रहित होकर भव बंधन को पार कर पूर्णतया मुक्त हो जाता है। ऐसा मनुष्य सारे द्वंद्वों से मुक्त हो जाएगा पूरी तरह से। क्यों? इसका अनुवाद में ही बताया गया, जो उसको अपने कर्म फल मिल रहे हैं, कुछ ना कुछ मिला अपनी लाइफ में, उसने कर्म किया, तो कर्म करने से भी घृणा नहीं करता कि कर्म करके क्या फल मिलेगा, उससे भी घृणा नहीं करता। ऐसा व्यक्ति सही रूप से संन्यासी है। ना तो कर्म फल की उसकी इच्छा रहती है कि मैं कुछ करूंगा ना तो मेरे को ये मिल जाएगा, ये भी नहीं होना चाहिए। और जो मिल जाए, जो भगवान ऑटोमेटिकली हमारे को हमारी लाइफ में दे दें, उससे भी खुश रहना चाहिए। फिर वो गृहस्थ व्यक्ति भी संन्यासी के स्तर पे ही माना जाएगा कि जो मिल जाए भगवान की भली से मैं खुश हूँ, भगवान मुझ पे कृपा कर रहे हैं मैं खुश हूँ। ये सन्यास अवस्था कहलाती है। केवल ऑरेंज कपड़े पहनना सन्यास नहीं होता। आप जैसे देखते हो संसार में इधर उधर जाते हो, हरिद्वार, ऋषिकेश, कहीं ऐसी जगहों पे जाओ जहां पे ऐसे बहुत से सन्यासी बैठे हुए हैं, वो भी अपने आप को सन्यासी बोलते हैं, हाँ मैं सन्यासी, तुम्हें क्या पता ऑरेंज कपड़ा पहनते हैं, हेड शेव कर रखा है, आपके लिए तो वो सन्यासी है। मगर उनमें डिफरेंस होता है, वो एक डंडा लेके चलते हैं, वो कहते हैं हम और भगवान एक हैं, हम निराकार में जाके लीन हो जाएंगे। ऐसा ज्ञान क्या करोगे, आत्मा का लीन होने का ज्ञान। और एक वैष्णव सन्यासी होता है, वो अपने सारे कर्मों को, उसको त्रिडंडी सन्यासी कहते हैं, तीन डंडों को जोड़ के वो बना होता है, उसको त्रिडंडी सन्यासी वैष्णव, जैसे iskcon में भी होता है कोई सन्यासी त्रिडंडी सन्यासी कहलाता है, यानी कि वो तीन डंडों का बना होता है, मन, कर्म और वचन, इस तरह से उसको बोलता है, मनसा वाचा कर्मना, कि तीनों रूप से भगवान को समर्पित है। ऐसे ही अगर हम भी समर्पित हो जाएं तो आप गृहस्थ रूप में भी सन्यासी की अवस्था में कहलाओगे। सन्यासी आश्रम में नहीं, सन्यास अवस्था में। अवस्था की बात हो रही है कि जो आपको मिल जाए उसे खुश रहो, और जो फल की इच्छा होती है उसे ना करो। मगर इस स्टेज पे आना आसान नहीं है। ये केवल ऐसा नहीं श्लोक में लिखा बोल दिया और हो गया। फल की इच्छा किसको नहीं है, सबको इच्छा रहती है। यहाँ तक कि और तो छोड़ो, हरे कृष्णा कर रहे हैं उसकी में भी पीछे पीछे बहुत इच्छाएं हैं, इस माला में मैंने उंगली डाली क्यों है। इसलिए फल की इच्छा से मुक्त होना बहुत बड़ी चीज है, इतना इजी नहीं आएगा जो आप सोच रहे हो ये वन डे के लिए टू डेज का प्रोसेस है। आगे है चौथा नंबर श्लोक, वर्स नंबर फोर।
सांख्य योगो पृथक बाला प्रवदन्ति ना पंडिता एकम अपि आस्थिता सम्यक उभयो विन्दते फलम। अब इसका अनुवाद पढ़ेंगे, ये बहुत अच्छा है, आप इसका अनुवाद पढ़ो ध्यान से। अज्ञानी ही भक्ति यानी कि कर्म योग, ये कर्म योग नॉर्मल वाला कर्म नहीं है, ये भक्तिमय कर्म की बात हो रही है। अज्ञानी ही भक्तिमय कर्म को भौतिक जगत के विश्लेषणात्मक सांख्य से भिन्न कहते हैं। जो वस्तुतः ज्ञानी होते हैं, जो वस्तुतः ज्ञानी है, वे कहते हैं कि जो इनमें से किसी मार्ग का भली भांति अनुसरण करता है वे दोनों के फल को प्राप्त कर लेता है। आगे हम पढ़ेंगे तात्पर्य में सांख्ययोग और भक्ति योग के बारे में बताया गया। इस श्लोक में आपको लिखना चाहिए सांख्ययोग और भक्तियोga, इन दोनों में क्या समानताएं और क्या डिफरेंस है। सांख्ययोग के बारे में आप डेफिनेशन देखो, भौतिक जगत के विश्लेषणात्मक अध्ययन, सांख्य का उद्देश्य आत्मा को प्राप्त करना है। सांख्ययोग का इजी मीनिंग संख्या पूर्वक आत्मा का ज्ञान और इस भौतिक जगत का ज्ञान, ये सांख्ययोग है। ये किसने दिया? भगवान कपिल, कृष्ण के एक अवतार थे भगवान कपिल, उन्होंने दिया। ठीक है, आगे यहाँ पे बताता है एक विधि से वृक्ष की जड़ खोजी जाती है और दूसरी विधि से उसको सींचा जाता है। सांख्य दर्शन का वास्तविक छात्र जगत के मूल अर्थात विष्णु को ढूंढता है और फिर पूर्ण ज्ञान समेत अपने को भगवान की सेवा में लगा देता है। इन दोनों में कोई भी भेद नहीं है, क्योंकि भक्ति योग और सांख्ययोग दोनों का एक ही लक्ष्य है, क्या? भगवान श्री कृष्ण की प्राप्ति। सांख्ययोग, भक्तियोga दोनों का एक ही टारगेट है, क्या? कृष्ण या विष्णु की प्राप्ति। तो दोनों में डिफरेंस कहाँ है? कई बार सांख्ययोग में क्या डिफरेंस आता है, आजकल कई लोग जो भगवान कपिल ने भागवतम के थर्ड कैंटो में सांख्ययोग दिया, उसमें लोगों ने उसको तोड़ मरोड़ दिया, बोले निराकार में लीन हो जाओ, मरने के बाद सब लीन हो जाता है, सब नष्ट हो जाता है। ऐसा सांख्ययोग सांख्ययोग नहीं है। तो जो भगवान कपिल ने दिया वो गलत कैसे हो सकता है? भगवान का ज्ञान जो Bhagavad Gita का है वही ज्ञान भगवान कपिल का सांख्ययोग भी है। तो दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है। भक्तिyoga सांख्ययोग सेम है। भक्तिyoga आप जानते हैं भगवान के प्रति प्रेम भाव को विकसित करना, और सांख्ययोग है कि भौतिक जगत के बारे में और आत्मा के बारे में ज्ञान लेना और फिर ये जानना कि हमारा अंतिम लक्ष्य क्या है, विष्णु की प्राप्ति करना। तो सांख्ययोग और भक्तिyoga दोनों का एक ही टारगेट रहता है। अब हम आगे बढ़ेंगे श्लोक में, पांचवें नंबर श्लोक में।
यत् सांख्ये प्राप्यते स्थानम तत् योगे अपि गम्यते एकम सांख्यम च योगम च यः पश्यति सः पश्यति। जो यह जानता है कि विश्लेषणात्मक अध्ययन यानी सांख्य द्वारा प्राप्त स्थान भक्ति द्वारा भी प्राप्त किया जा सकता है, और इस तरह जो सांख्ययोग तथा भक्ति योग को एक समान देखता है वही वस्तुओं को यथारूप यानी एज इट इज देखता है। यानी ये दोनों अलग अलग नहीं है। सांख्ययोग का भी एक ही लक्ष्य है, भगवान की प्राप्ति करना। अगर आप सांख्ययोग के बारे में पूछेंगे कि कहाँ पे डिटेल में मिलता है प्रभु जी है क्या सांख्ययोग, तो जो Bhagavad Gita का चैप्टर नंबर टू है वो सांख्ययोग पे ही है। उसमें आत्मा का बहुत डिटेल्ड ज्ञान है। इस तरह से सांख्ययोग में भी आत्मा के ऊपर बहुत डिटेल में ज्ञान है। यहाँ तक कि भगवान कपिल ये तक बताते हैं कि जब जीव आत्मा इस शरीर में आती है, कैसे वो आती है। लोग बोलते हैं ना बर्थ कैसे प्रॉब्लम होती है, हम कैसे माने बर्थ प्रॉब्लम है, डेथ तो प्रॉब्लम है क्योंकि रोना आता है, बर्थ में तो सब खुश होते हैं। आप देखो जब वो बच्चा पेट में आता है माँ की तो वो खुश नहीं होता। उसमें बताते हैं कितने दिन तक वो एक सीमेन होता है, सीमेन से एक छोटा वो बड़ा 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 होके बड़ा अपना आकार बढ़ा लेने लगता है। फिर कैसे कैसे वो अपने ऐसे करके, आपने देखा होगा माँ के पेट में बच्चा ऐसे होता है, बाहरी लोगों को बहुत खुशी हो रही है, वाह बच्चा आने वाला है, बच्चा आने वाला है, लड़का आएगा, लड़का आएगा, लड़का आएगा, बस यही चल रहा है। माँ भी खुश होती है कि बच्चा आएगा, बच्चा आएगा, जबकि खुद को ही कष्ट हो रहा है, पेन हो रहा है, मगर फिर भी एक अपना ही उनके अंदर इंजॉयमेंट रहता है कि बच्चा आने वाला है, बच्चा आने वाला है। और बाद में पता चलता है क्या होता है, जब वो बच्चा आ जाता है तो घर में बंटवारे के लिए लड़ाई करने लगता है, उसी बच्चे से घृणा भी करते हैं। तो शुरुआत में जो चीज अच्छी लगती है जरूरी नहीं उसका आउटकम अच्छा हो। यहाँ तक कि ये तक बताते हैं भागवतम के थर्ड कैंटो में कि एक व्यक्ति का गोरा रंग और एक व्यक्ति का काला रंग क्यों होता है। जिसने अच्छे कर्म किए हैं पिछले जन्म में वो गोरा होगा, जिसने अगर बुरे कर्म किए हैं तो काला होगा। तो इस हिसाब से तो जो यूरोपियंस हैं, आप कहोगे प्रभु जी यूरोपियंस तो बहुत अच्छे हैं, वाह, इसका मतलब बहुत अच्छे कर्म किए। और एक तरफ जो अफ्रीकन है उनके तो बहुत बुरे कर्म रहे। तो ये बात सच भी है, आप मानते हो इस बात को? नहीं मानते। यूरोपियन कंट्रीज में आप जाओ, लोग इतने गोरे होते हैं, आपने देखा होगा जैसे व्हाइट कलर, जैसे नीचे लिखा रहा है चैनल व्हाइट कलर में, आप देखो एकदम एज इट इज को एकदम डीप व्हाइट होता है ना, ऐसे कलर के होते हैं जैसे मिल्क का कलर होता है, उनके कलर ऐसे भी हैं। आप जाओ जैसे नेदरलैंड्स, कई ऐसी कंट्रीज हैं उसमें लोग जो हैं बहुत ज्यादा गोरे हैं। आप कहोगे क्या है दूधिया हो क्या? <laughs> उनके कलर इतने व्हाइट हैं। और एक तरफ जाओगे अफ्रीकन कंट्रीज में कितनी गरीबी, आप जाके देखो, आप बिलीव नहीं कर सकते अफ्रीकन कंट्रीज में कितनी कितनी वो है, पावर्टी है।
बहुत ज्यादा है। इंडिया में तो सब कुछ अवेलेबल है। इंडिया के लोग मिडल पे हैं, ना ऊपर ना नीचे, मिडल पे। थोड़ा गोरा थोड़ा काला, थोड़ा गोरा थोड़ा काला, थोड़ा गोरा थोड़ा काला। यहाँ का डार्क कॉम्प्लेक्शन इतना नहीं है जितना अफ्रीकन कंट्रीज का है। मगर हम किसी को यहाँ पे कलर में भेद नहीं कर रहे हैं कि व्हाइट वाला होगा तो अच्छा होगा, ऐसा कुछ नहीं है। अफ्रीका में कितने मंदिर हैं, कितने लोग भक्त बन रहे हैं, उसमें क्या फर्क पड़ता है कि ये यूरोप का है। यूरोप वाला आज अच्छा, अगर उसको पिछला कर्म से गोरा रंग मिल गया नरक चला जाएगा। ये तो केवल ऊपर की चमड़ी का रंग है। तो ये बताया जाता है भागवतम में ऐसा क्यों होता है। इसलिए आप देखते होंगे पहले के समय में कि प्रभु जी, हम जब देखते हैं सतयुग का समय होता था, कोई लोग काले क्यों नहीं होते थे? मानते हो नहीं मानते? आपको अब समझ में आया कि क्यों कलर डिफरेंशिएट होता है। सतयुग में आते थे, त्रेता युग में भी हम देखते थे, हम यहाँ पे भगवान की फोटो देख रहे हैं, द्वापर युग में भी थे, कृष्ण के साथ ग्वाल बाल थे, सारे गोरे थे, ऐसा क्यों? ये तो ठीक है कि वो नित्य पार्षद थे, मगर और कोई भी जो साधारण प्राणी थे, मथुरा के जो साधारण लोग थे, वैसे तो कोई साधारण नहीं था, सब भगवान की लीला के ही थे, मगर फिर भी जैसे इंद्रप्रस्थ के लोग हो गए, इतनी जगह भगवान गए, वो तो साधारण होने चाहिए, पर वो लोग भी गोरे ही दिखते थे, उनको काला क्यों नहीं बनाते थे? उस समय पाप कम किए जाते थे, इतने पापी लोग नहीं होते थे। और कलयुग में अब वैरायटी है, इसलिए इंडिया वाले ना ऊपर ना नीचे, मिडल में, मिडल में चलते हैं। इसलिए आप देखो पांच पांडव हो गए, पांचों पांडव कितने गोरे थे। यहाँ पे देखो अर्जुन का फोटो बना हुआ है, अर्जुन भी आपको गोरे दिखाई देंगे। इस तरह से पता चलता है। मगर इसमें कोई कम, ये तो केवल चमड़ी है ना, चमड़ी के अंदर क्या है, हड्डी, और इसके मृत्यु तो होनी है शरीर की, तो ये तो केवल एक बताया गया, इसे सांख्ययोग में डिटेल में बताया गया। इसलिए जो भगवान कपिल का सांख्ययोग है, तो कई बार लोग सोचते हैं ये कुछ अलग ज्ञान है और जो भक्ति योग भगवान कृष्ण का भक्ति योग है वो अलग है। नहीं, एक ही चीज है। मगर आजकल लोगों ने इसको इतना तोड़ मरोड़, इतना तोड़ मरोड़ दिया है कि सांख्ययोग को अपना ही चीजें बना दी। एक एक और आए कपिल मुनि करके, एक भगवान कपिल है, कपिल मुनि आए। कपिल मुनि ने इसको पूरा का पूरा बता दिया कि ये निराकार की ओर ले जाता है। कभी कभी हम कपिल भगवान को कपिल मुनि भी कह देते हैं, मगर वो कपिल भगवान भगवान कृष्ण के अवतार थे, माता देवहूति और कर्दम मुनि के पुत्र थे। और ये जो अभी चल रहे हैं, अभी जो ट्रेंडिंग चलता है कर्दम मुनि का सांख्ययोग, ये वो नहीं है। इसलिए अगर किसी को सही रूप से सांख्ययोग पढ़ना है वो पढ़े श्रीमद् भागवतम थर्ड कैंटो, और किसी को भक्ति योग सीखना है तो भागवतम भी पढ़ सकता है, Bhagavad Gita भी पढ़ सकता है, बहुत सारे ये हैं। तो इसलिए दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है। यही बताया गया जो बुद्धिमान होगा वो दोनों को सेम रूप में देखेगा, दोनों का लक्ष्य सेम होगा। आगे हम चलेंगे, इसका तात्पर्य आप आराम से पढ़ सकते हो, छोटा सा ही है।
5.6 श्लोका नंबर इसमें आता है। देखो फिर से बार बार सन्यास वर्ड आ रहा है, फिर से भगवान कहते हैं सन्यासः तु महाबाहो दुखम आप्तुम अयोगता योग युक्ता मुनि ब्रह्म ना चिरेण अधिगच्छति। तो ये ब्रह्मा नहीं है, ये ब्रह्म है, ब्रह्म, ठीक है। तो ये ब्रह्मा नहीं है। कई बार लोग सोचते हैं हा के आगे एक मात्रा, एक मात्रा और लग जाएगी तो ये ब्रह्मा हो जाएगा, ये ब्रह्म कहलाता है, इसलिए इसको ब्रह्म पढ़ना चाहिए। इंग्लिश वाले जो वर्जन पढ़ते हैं उसमें सेम स्पेलिंग लिखी आएगी B R A H M A, उसमें आप ब्रह्मा और ब्रह्म को कंफ्यूज हो जाओगे, इसलिए लोग उसको ब्रह्मा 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 पढ़ते हैं। इंग्लिश में एक और बहुत बड़ा फ्लो है, उसमें जब आप पढ़ोगे तो ज्ञान योग को जनान योग लिखा होगा, तो कोई लॉजिक ही नहीं बनता, क्योंकि इंग्लिश में ऐसा ही रहता है। इसलिए कंफ्यूजिंग वर्ड्स इंग्लिश में बहुत होते हैं। जबकि ज्ञान की स्पेलिंग क्या है जो आप पढ़ते हो, जी वाई ए एन, मगर उसमें आता है जे एन ए एन ए, इसलिए डिफरेंस आता है जब हम इंग्लिश में पढ़ते हैं। पर कुछ वर्ड्स आपको इंग्लिश में क्लियर होंगे, कुछ हिंदी में होंगे, इसलिए बोथ रेफर हम कर सकते हैं दोनों Gita को। इसका ट्रांसलेशन है, भक्ति में लगे बिना केवल समस्त कर्मों का परित्याग करने से कोई सुखी नहीं बन सकता। समस्त कर्मों का परित्याग यानी कि ऐसा संन्यासी बनने से जो कर्मों का परित्याग करके बैठा है, कर्म करना जिसने छोड़ दिया है, भक्ति में लगे बिना ऐसे कर्मों का परित्याग करने से कोई सुखी नहीं बन सकता। परंतु भक्ति में लगा हुआ विचारवान व्यक्ति शीघ्र ही परमेश्वर को प्राप्त कर लेता है। शीघ्र, बहुत जल्दी। तो भगवान की भक्ति के लिए अगर कोई पूछे छोड़ दूं, सारे काम छोड़ दूं, भगवान ने तो यही बताया। आप बोलो एक 5.2 5.6, भगवान ने कहीं नहीं बोला आपको छोड़ने के लिए। भगवान ने यही बोला है कि भक्ति में लेके बिना केवल चीजों को छोड़ देना, इसका कोई फायदा नहीं है। जब अंदर से वो डिटैचमेंट का भाव आएगा ना, तब वो सही रूप से चलेगा। अंदर से आना चाहिए वो, हृदय से। मान लो किसी को बोला जाए, ये तो नॉर्मली बोला जाता है कि आप चार नियम पालन करो, वो करो, पर अंदर से आना चाहिए ये चीज। और ये कब आएगा? जब वो जुड़ेगा, और जुड़ने से उसको सही ज्ञान मिलेगा, फिर वो फॉलो करते हुए इन सब चीजों के अंदर आएगा कि चार नियम भी होते हैं। अच्छा मांस नहीं खाना होता, अच्छा प्यार लहसुन नहीं खाना होता, अच्छा भगवान के लिए भोग नहीं लगाते, अच्छा भगवान के लिए दर्शन करना होता है, जन्माष्टमी में जाना पड़ता है। तो ये चीजें हमारे को क्लियर करती हैं भगवान के बारे में। तो ऐसा कर्म परित्याग सफिशिएंट नहीं है, केवल सन्यास लेके बैठ जाना, भगवान ने इसकी मना किया है। कलयुग में ऐसे काम बताए गए पांच काम, जिसमें से एक आता है कि सन्यास ना लेना। तो ये कौन सा सन्यास? मायावाद सन्यास ना लेना, ऐसा सन्यास निषेध है। भगवान कलयुग में इसको नो एंट्री देते हैं, ऐसे कल, ऐसे कलयुग में ऐसे लोगों को, उनका पतन अवश्य होगा। तो आप इसको पढ़ेंगे, तात्पर्य इसका छोटा सा ही है।
अब इसमें मैं आपको एक लाइन पढ़ाता हूं कि मायावाद होता क्या है। मायावादी सन्यासी भी वेदांत सूत्रों का अध्ययन करते हैं, किंतु वे शंकराचार्य शंकराचार्य द्वारा प्रणीत शारीरिक भाष्य का उपयोग करते हैं। भागवत संप्रदाय के छात्र पांच रात्र की विधि से भगवान की भक्ति करने में लगे रहते हैं। अतः वैष्णव सन्यासियों को भगवान की दिव्य सेवा के लिए अनेक प्रकार के कार्य करने होते हैं। डिफरेंस है मायावाद सन्यास और एक बहुत एक भक्त में डिफरेंस आता है। मायावाद तो ईश्वर को ही निराकार मान रहा है, तो जब निराकार ही मान लिया तो आप पूजा किसकी करोगे? फ्री हो आप, ऑल टाइम फ्री हो। वहीं वे व्यक्ति अगर एक है जो वैष्णव सन्यासी है, वैष्णव सन्यासी को तो भगवान की पंचरात्र विधि यानी पूजा अर्चना करनी है, भोग लगाना है, बहुत सारे काम होते हैं वैष्णव के। इसलिए मायावाद सन्यास और जो हम देखते हैं कौन सा वैष्णव सन्यास, दोनों में डिफरेंस है। मायावादी और वैष्णविज्म दोनों में डिफरेंस आता है। अब आता है यहाँ पे कि मायावादी जो लोग होते हैं, आपको क्या लगता है ये लोग शास्त्र नहीं पढ़ते? पढ़ते हैं, मगर कौन से शास्त्र? जो शंकराचार्य ने दिए हैं। मायावादी व्यक्ति Gita भी पढ़ता है और क्या बोलता है Gita पढ़ के? ईश्वर निराकार है, निराकार ने लिया कृष्ण का रूप धारण करके, यही निराकार का जन्म हुआ और कृष्ण बन के आए और इन्होंने ही सारी लीला रचना करी, यही निराकार भगवान है। तो वो निराकार पे पहुंच जाते हैं। आपको पता भी नहीं चलेगा, देखने में वो आपको लगेंगे हमारे जैसे, मगर वो निराकार का ज्ञान दे रहे होंगे, पूरा का पूरा निराकार का ज्ञान, या किसी और कोई भगवान बिठाए होंगे। आजकल ऐसे भक्त हैं जो वृंदावन में पहुंचते हैं और किसी को भी भगवान बता देते हैं, ये अरे भगवान आ गए, भगवान आ गए। तो हमारे साथ माता जी हैं, उन्होंने भेजा, अभी उन्होंने भेजा कि भक्त हैं, भक्त किसी को ही भगवान बता रहे। वृंदावन में गए, बाबा जी आप तो कृष्ण के समान है, दर्शन हो गए कृष्ण के, आपके दर्शन मतलब कृष्ण के दर्शन। अरे जिसने आपके हाथ में Bhagavad Gita दी, उनका अपीयरेंस डे परसों है, जिसकी वजह से आप हरे कृष्णा कर रहे हो, उनका अपीयरेंस डे परसों है प्रभुपाद जी का, जिनकी वजह से आप ये वृंदावन थोड़ा बहुत अप डाउन करते हो या जान पाए हो, इनका अपीयरेंस डे परसों है। आप क्या कर रहे हो? ये तो मूर्खता है बहुत बड़ी। कृष्ण को जो नहीं जान पाया, गुरु कृष्ण, किसी को भी गुरु बना लोगे, ये कृष्ण नहीं है। भगवान अलग होते हैं, इंसान अलग होता है। आप भगवान किसी को नहीं बना सकते, भगवान भगवान ही होते हैं। इस तरह से सही रूप से ज्ञान लेना चाहिए, ये नहीं तो ज्ञान क्या बन जाएगा? मायावाद। अगर हम यही नहीं जान पाए कि भगवान कृष्ण कैसे हैं, दो भुजाओं वाले, मुरली धारण करे हुए और अपनी वेणु बजाते हैं, आशीर्वाद देते हैं भगवान ऐसे करके मंदिरों में जाके, उनको यही नहीं क्लियर हो रखा अभी फिलोसफी। उनको लगता है कि इसके ऊपर कोई है, निराकार है। क्या फायदा इतनी जन्माष्टमी की भीड़ में जाके धक्के खाना, कोई फायदा नहीं होने वाला। अगर आपको चाहिए ज्ञान लो, जानो कि ईश्वर साकार है, और साकार कौन मानते हैं? वैष्णव।
इसलिए पढ़ने में, देखने में एज इट इज वो लगेंगे, ये लोग भी बुक पढ़ रहे हैं, ये लोग भी हमारी तरह पहन रहे हैं, ये लोग भी प्रचार कर रहे हैं। और इस संसार में सारी संस्थाएं मायावाद संस्थाएं हैं। आप देखो ब्रह्म कुमारी मायावाद, अक्षरधाम मायावाद। पता है आपको उनके मंदिर कितने बड़े होते हैं? हैरान हो जाओगे। जितने अगर आप मंदिर को कांस्टेंट मिला दो, कई मंदिर को कॉन्टिन्यूअस, कई सारे मंदिर ले आओ, एक मंदिर बनाओ तब जाके वो बनता है। और उनके मंदिर देखो कितने हैं, मगर मायावाद का ज्ञान है, किसी और कोई भगवान बता रहे हैं। लोग कह रहे हैं हाँ प्रभु जी नीलकंठ वर्णी थे ना भगवान। अरे नीलकंठ वर्णी भगवान कैसे हुए? नाम ही उनका यही है नीलकंठ वर्णी। कृष्ण का नाम कभी आपने सुना नीलकंठ वर्णी? कृष्ण का कोई अवतार नहीं है नीलकंठ वर्णी या स्वामी नारायण के नाम से कोई अवतार नहीं है। ये तो लोगों ने उन्हें भगवान का टाइटल दे दिया है और लोग उनकी देख भी रहे हैं, भगवान है ना, भगवान है ना। कितनी सारी संस्थाएं हैं बहुत। ब्रह्म कुमारी अगर आप जाओ, आजकल तो हर छोटे छोटे नुक्कड़ पे खोले हुए हैं, ये भगवान वो भगवान, ये भगवान वो भगवान। कई लोग अपने आप को ही भगवान बता के चल रहे हैं। वृंदावन में जाओ, नाव वाले से पूछे, बोलते हैं भगवान वहां रहता है, वहां पे रहते हैं वो बाबा जी भगवान है, चल के आते हैं रोज रात को, बाबा जी भगवान है, पूरे जटा धारण कर ये बोल रहे हैं भगवान है। वृंदावन में रह के वो व्यक्ति उनको भगवान बता रहा है। आप कह रहे हो माया में नहीं फंसे हुए, सारे माया में फंसे हुए हैं। ये तो केवल हमें दिख रहा है कि कोई माया में नहीं है, माया में नहीं है, माया, सब माया में है, फंसे हुए हैं लोग। और ये निकलेंगे तो सही रूप से ज्ञान मिलेगा, Gita पढ़ेंगे। बेसिक Gita लोगों को पता नहीं और गोपी बनना है, क्या करोगे ऐसी गोपी बन के? गोपियां आपको क्या लगता है बेवकूफ थी? उनको Gita की नॉलेज नहीं थी? सारी नॉलेज थी वो गोपियों को। तो ये इसके बारे में बताया गया है, आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं, मायावाद और एक वैष्णव सन्यासी के बीच में, जो हमने अभी डिस्कस किया। अब हम आते हैं सेवन नंबर श्लोक पे। योग युक्ता विशुद्ध आत्मा विजित आत्मा जितेंद्रिया सर्वभूत आत्मा कुर्वन् अपि सर्वभूत आत्मभूत आत्मा कुर्वन् अपि ना लिप्यते। तो इसका ट्रांसलेशन है, जो भक्ति भाव में कर्म करता है, जो विशुद्ध आत्मा है, कुछ पॉइंट्स हैं जो हमें जानने चाहिए इंपॉर्टेंट। जो भक्ति भाव में कर्म करता है, विशुद्ध आत्मा है और अपने मन तथा इंद्रियों को वश में रखता है, वे सबों को प्रिय होता है और सभी लोग उसे प्रिय होते हैं। ऐसा व्यक्ति कर्म करता हुआ भी कभी बनता नहीं। ऐसा व्यक्ति कौन है बताओ, जो भक्ति भाव से कर्म कर रहा हो, विशुद्ध आत्मा हो, प्योर सोल हो, अपने मन और इंद्रियों को वश में रखे, सबों को प्रिय होता है, किसी का द्वेषी नहीं होता, सबको प्रिय, सब लोग उसे प्रिय होते हैं, वो भी सबको प्रेम करता है, सारे लोग उसको प्रेम करते हैं। ऐसा व्यक्ति कर्म करता हुआ कभी नहीं बंधता, कर्म भी करेगा मगर कभी बंधेगा नहीं उससे। इसमें देखो एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है।
ऐसा व्यक्ति किसी भी जीव को कृष्ण के पृथक नहीं सोच पाता। जिस प्रकार वृक्ष की पत्तियां तथा टहनियों से भिन्न नहीं होती, वह भली भांति जानता है कि वृक्ष की पत्तियां तथा टहनियां वृक्ष से भिन्न नहीं होती हैं। वह भली भांति जानता है कि वृक्ष के जड़ में डाला गया जल समस्त पत्तियों और टहनियों में फैल जाता है, अथवा आमाशय को भोजन देने से शक्ति स्वतः पूरे शरीर में फैल जाती है। इस तरह से वो जानता है। क्या होता है इसका मतलब, यानी कि जब आप जड़ में पानी डाल दो, उसको पता है कि जब जड़ में पानी चले जाएगा सारी पत्ती हरी भरी हो जाएंगी। ये पत्तियों का सेपरेट कोई अपना एग्जिस्टेंस नहीं है, ये पत्ती और ये जड़, ये सब मिलके पेड़ बनाते हैं। ऐसे ही कोई सेपरेट एग्जिस्टेंस नहीं है देवी देवता का या हमारे किसी का। हमारा एग्जिस्टेंस क्योंकि कृष्ण है तो हम हैं। तो जब आप कृष्ण पूजा करते हो तो सारे लोग तुष्ट हो जाते हैं। जब आप krishnabhakti में आते हो और सही रूप से ज्ञान लेके आप जान जाते हो कि मैं भी एक आत्मा हूँ, सामने वाला भी तो सोल है ना, इसको कैसे मार दूं, बेचारी चींटी है, इसके अंदर भी तो एक आत्मा रहती है ना, इसको कैसे दबा के पीस के ऐसे ऐसे करके जूतों के अंदर मसल दूं। तो ये सही रूप से ज्ञान है। वो दूसरों को प्रिय मानता है और दूसरे उसे प्रिय मानते हैं। ये सही रूप से भक्त है, ये भक्त को होना चाहिए। जनरली हम केवल इंसानों को भक्त मानते हैं, केवल इंसानों को, और जो इतने सारे कीड़े मकोड़े होते हैं उनको हम मानते हैं ये भक्त नहीं है, ये लोग जीवात्मा नहीं है। मतलब हम उनको पिचकाते रहते हैं, पिचकाते रहते हैं, पिचकाते रहते हैं और मार डालते हैं, या मच्छर मारते रहते हैं, क्लैपिंग करते रहते हैं। तो नहीं करना चाहिए। अगर आप मारोगे आपको उसका कर्म बंधन लगेगा, ये बात तो तय है। आपका एक एक, चाहे आपने गलती से भी करा हो, तालियां बजा बजा के आपको उसका फल मिलेगा, तालियां बजाने का भी। इसलिए एक एक चीज जो हम कर रहे हैं उसको सोच समझ के करें। अगर हमारे घर में कोई बोले कीड़े हो जाएं तो कीड़ों को प्यार करें क्या प्रभु जी, ऐसे करके ऐसे करके उनको प्यार करें क्या? या हमारे घर में मान लो चोर घुस जाए तो उसको गले लगा लें क्या? प्रिय का मतलब ये है उसको जान से मत मारो। अगर सांप आ गया तो गले नहीं लगाओगे, शेर आ गया तो ऐसे थोड़ा ना बैठ जाओगे उसको गोदी में लेके। अब वो अलग बात है, आप ऐसी वीडियोस देख रहे हो यूट्यूब में जहां पे एक व्यक्ति ने पाकिस्तान के लाहौर में शेर पाले हुए हैं, कराची में पर लाहौर में वो दिखाते हैं बड़े बड़े शेर टाइगर पाले हुए हैं, ऐसे घूम रहे हैं उनके बगीचों में, घरों में बैठे हैं, सोफों पे सो रहे हैं, बेड पे ऐसे करके इतना बड़ा शेर सो रहा है। तो वो ज्यादा ही वो इंसानों से ज्यादा वो शेरों को प्रिय मानते हैं अपना। ऐसे व्यक्तियों से भी बच के रहो अगर ऐसे किसी को फॉलो करते हो तो। इसमें आता है कि लोगों से सेम बिहेवियर नहीं कर सकते, उनको सेम रूप से देखो, समदर्शन यानी कि हर किसी के अंदर जीवात्मा है, इनको मैं सताऊं ना, मगर समवर्तन, आप सेम बिहेवियर नहीं रख सकते, सबके साथ सेम व्यवहार नहीं रख सकते। कुत्ते के साथ अलग रहेगा, इंसान के साथ अलग रहेगा, इंसान में चोर के साथ अलग, कैदी के साथ अलग, और अगर कोई टेररिस्ट है उसके साथ अलग, अच्छा आदमी है तो उसके साथ अलग, भक्त है तो उसके साथ अलग, व्यवहार में डिफरेंस आएगा। मगर ये बात लिखी गई है, वो सबों को प्रिय मानता है कि जितने भी है ना ये सब भगवान की सृष्टि के ही हैं, किसी को मत मारो, दंड भगवान देंगे, या इनको अगर दंड देना है, गलत काम किया है, चोरी करी है, तो इसको लीगल वे से दो।
सही रूप से इसको दंड दिलवाओ, वो सही रहता है। तो ऐसा व्यक्ति सबों को प्रिय होता है और वो भी सबको प्रिय, सबको प्रेम करता है। ऐसा होना बनना पड़ेगा। और ये आना बड़ा मुश्किल है। बोलना मेरे लिए इतना आसान, मगर करना बहुत मुश्किल। सबको आप प्रिय कैसे मानोगे? एक जैसे थोड़ा ना मान सकते हो। डिफरेंस इतना है संसार के अंदर, तो डिफरेंस करना पड़ेगा। इसलिए आप एक जैसा बिहेवियर सबके साथ नहीं रख सकते। व्यवहार में डिफरेंस आएगा, ये बात तो तय है। मगर उनके साथ ऐसा नहीं करना गोली से उड़ा दूंगा, वो कर दूंगा, ऐसे काम नहीं। केवल और केवल उनके साथ बिहेवियर डिफरेंस, व्यवहार का डिफरेंस। एक पेरेंट्स हैं उनके साथ अलग वो रहेगा, चाचा ताऊ हैं उनके साथ थोड़ा अलग प्रेम रहेगा, तो व्यवहार का डिफरेंस तो रहेगा, वो बात तो तय है। मगर हर किसी को ये देखना कि ये भगवान के, इनके अंदर जीव आत्मा है, कृष्ण का एक अंश है जो इनके अंदर रहता है, किसी को कष्ट ना पहुंचाना ये एक भक्त का गुण है। इसमें आपको और दिखाते हैं इसी के तात्पर्य में, काफी बड़ा है तात्पर्य। तो यहाँ भक्त के बारे में बताया जा रहा है, क्योंकि उसकी चेतना शुद्ध रहती है अतः उसका मन पूर्णतया नियंत्रण में रहता है। शुद्ध भक्त का मन हमेशा कंट्रोल्ड रहता है। मन के नियंत्रित होने से उसकी इंद्रियां संयमित रहती है, क्योंकि उसका मन सदैव कृष्ण में स्थिर रहता है, अतः उसके विचलित होने का प्रश्न ही नहीं उठता। जिसका मन कंट्रोल्ड है वो विचलित हो ही नहीं सकता। ना ही उसे कृष्ण से संबंधित कथाओं के अतिरिक्त अन्य कार्यों में अपने इंद्रियों को लगाने का अवसर मिलता है। वह कृष्ण कथा के अतिरिक्त और कुछ सुनना नहीं चाहता। वह कृष्ण को अर्पित किया हुआ भोजन के अतिरिक्त और कुछ नहीं खाना चाहता। ना ऐसे किसी स्थान में जाने की इच्छा रखता है जहां कृष्ण संबंधी कार्य ना हो। उसकी इंद्रियां वश में रहती हैं। ऐसा बात बताया गया, ये भक्त का गुण है। उसको कृष्ण कथा सुनना अच्छा लगता है। जिसको कथा सुनना अच्छा नहीं लगता वो क्या करेगा, ऐसे खोलेगा अपना WhatsApp, नीचे जाएगा लेफ्ट ग्रुप, रिसेंटली लेफ्ट। तो ऐसे करने से क्या होगा, आप भक्त थोड़ा ना हो, आप भक्त नहीं हो। सामने वाला अगर किसी के साथ बुरा कर रहा है तब उसके साथ बिहेवियर डिफरेंस करके कोई लीव करे तो समझ आता है, मगर ऐसे अगर कोई लीव कर दे, बोले मैं जा रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ आपको छोड़ के पाकिस्तान जा रहा हूँ, क्या करोगे? आपकी कृष्ण कथा में रुचि नहीं है, यहीं पे आपका फॉल डाउन स्टार्ट। आप कहोगे फॉल डाउन क्या होता है? फॉल डाउन का मतलब ये थोड़ा ना कि भगवान आपको लेके खाई में फेंक देंगे। फॉल डाउन मतलब जहां मेरी कृष्ण को जानने की रुचि खत्म हो गई, मेरा फॉल डाउन स्टार्ट हो गया, बस। अब मेरे को कृष्ण के बारे में सुनना अच्छा नहीं लगता, मैं ऐसे रहता हूँ। आपको जो बोलना है प्रभु जी बोलो, हम ऐसे रहते हैं, हमने अपने कान बंद कर लिए, इस कान का हमने यूज ही बंद कर दिया है, अब हमने इस कान की सोसाइटी छोड़ दी है, इस तरह से हम रहते हैं। ऐसे लोगों के लिए दरवाजे भगवान अपने बंद कर देते हैं, ऐसे शटर क्लोज, कहते हैं क्या करेगा आके, दर्शन तुझे समझ ही नहीं आ रहा, मेरे बारे में जानना ही नहीं चाहता। भगवान को उनकी कथा सुनने वाले ज्यादा प्रिय हैं दर्शन से भी ज्यादा। और दर्शन क्या होता है, जब हम मंदिर जाते हैं ना, देखो जन्माष्टमी में मैंने एक भक्त से बहुत अच्छा सीखा था, वृंदावन में। उन्होंने बोला देखो जब आप मंदिर जाते हो जन्माष्टमी में तो आप क्या बोलते हो? मैं दर्शन करने जा रहा हूँ, जन्माष्टमी है। और दर्शन का मतलब और मिलने में क्या डिफरेंस है, कौन बताएगा? भक्तों से क्वेश्चन है कि दर्शन करने में और भगवान से मिलने में क्या डिफरेंस है। ठीक है, हैंड रेस करते हैं, देखते हैं कौन भक्त बताएगा। क्वेश्चन है बहुत अच्छा ये, फिर मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। कोई भक्त जूम पे हैंड रेस कर सकते हैं? कोई भी भक्त नहीं है, ठीक है। हनुमान प्रजापति प्रभु जी बताएंगे।
हरे कृष्ण प्रभु जी। प्रभु जी दर्शन हो गया कि मतलब उत्साह होना होता है एक। दर्शन मतलब कुछ उत्साह रहता है मतलब देखने का प्रभु को, और मिलना मतलब उसमें कोई उत्साह नहीं है, बस मिलना है एक, ऐसे कह सकते हैं।
अच्छा ठीक है, और कोई बताना चाहेंगे? और कोई भक्त? ठीक है, यहाँ पे कुछ भक्त यश माने प्रभु जी बताना चाहते हैं।
हरे कृष्णा प्रभु जी, दर्शन में फिर हम भगवान को जाके देखते हैं, उनका दर्शन करते हैं, लेकिन मिलने में हम ऐसे जाते हैं कि एज वो हमारे फैमिली मेंबर है या हम इनको जानते हैं, जैसे हम एक दूसरे से मिलते हैं, तो ये डिफरेंस होता है।
हाँ बिल्कुल, देखो कितना करेक्ट आंसर है। तो ये करेक्ट आंसर है कि दर्शन में और मिलने में डिफरेंस होता है। आप अपने परिवार वालों से मिलने जा रहे हो, बुआ जी मैं आपके घर आ रहा हूँ आपका दर्शन करने, बुआ कहेगी अरे क्या आदमी हो गया, बड़ा आदमी हो गया, लगता है शादी हो गई ना इसकी, बीवी ने सिखाया होगा, दर्शन करने आ रहा है। पहले तो बोलता था बुआ मैं आपसे मिलने आ रहा हूँ, मामा मैं आपसे मिलने आ रहा हूँ, भाई मैं तुझसे मिलने आ रहा हूँ। आज बोल रहा है आज मैं आपका दर्शन करने आ रहा हूँ, पक्का कोई गड़बड़ हुई है, बीवी इनका सिखाया हुआ है। और अगर बीवी हो तो इसके पति ने सिखाया होगा, बड़ा चालाक है। डिफरेंस देखो, दर्शन और मिलने में डिफरेंस है। ऐसे ही उन्होंने एक बारी भक्त थे, उन्होंने मुझे बताया कि अरे जब आप मंदिर जाते हो यहीं से आपका भाव पता चल जाता है, क्योंकि जब आप देखो मिलने जाते हो तो मिलने जाते हुए कुछ ना कुछ लेके जाते हो, कभी खाली हाथ नहीं जाते। आप बुआ के घर जाओ, किसी अपने दोस्त के यहाँ जाओ, किसी, मैं कह रहा हूँ कॉलेज रीयूनियन हो गई आपकी, कई बार आप देखते हो किटी पार्टी की रीयूनियन होती है लेडीज में, अब वो खाली हाथ आ जाए ऐसे करके, अच्छा लगेगा कि अरे मैं आपका दर्शन करने आई हूँ, ये तो भौतिकवादी लोगों की बात हो रही है। ऐसे ही जब आप भक्ति में हो, डिफरेंस है दर्शन और भगवान से मिलने में। दर्शन का मतलब है मैं देखूंगा आंखों से, बहुत अच्छा लग रहा है मुझे, आंखें ठंडी हो गई, ये दर्शन है। मगर जब मिलने जाओगे उनके प्रति भाव अलग होगा। आपको मिलने के लिए जरूरी नहीं है कि बहुत पैसा खर्चना है, भगवान आपसे बहुत प्रेम करते हैं, वो आपके पैसों के भूखे नहीं है।
मगर अगर है तो खर्चो, नहीं है कम से कम प्रेयर्स दो उनको। भगवान को प्रेयर्स देना अच्छा लगता है। आज भगवान कहेंगे अरे मेरी जन्माष्टमी आ रही है, तू मुझसे मिलना चाहता है ना, तूने मुझे देख लिया ना, अब एक काम कर, Gita खोल और थोड़ा सा मेरे को देख ले कि मैंने क्या उपदेश दिए हैं। अब यहाँ पे नहीं दिख रहे, अरे क्या दिया यहाँ पे, देवता ऐसे करते हैं, भगवान ऐसे करते हैं, मन ऐसे होता है, ये होता है, वो होता है। ये हो गया आपका दर्शन। ये दर्शन ही मिलेगा आपको। मिलने में कृपा अलग होती है, दर्शन में कृपा अलग होती है। साल में जब जन्माष्टमी होती है, नॉर्मल डेज में भी हम यही बोलते हैं कि हम दर्शन करने जा रहे हैं, मगर एक भक्त का भाव और एक नॉर्मल व्यक्ति के भाव में डिफरेंस होता है। मगर भक्तों में भी डिफरेंस होता है। जनरली भक्त भी यही बोलता है मैं दर्शन के लिए जा रहा हूँ। दर्शन में और मिलने में डिफरेंस है। आप उनको जाके बोलोगे कि आपको कैसा लग रहा है, आज जन्माष्टमी है, आज आप बहुत सुंदर लग रहे हैं, भगवान से धीरे धीरे प्रार्थना करोगे कि आप कितने अच्छे हो, काश मैं आपका श्रृंगार कर पाता, पर मैं आपका घर में करूंगा, आपको मैं आपको देखने आया था कि आप कैसे लग रहे होंगे आज। ऐसा होता है। ये थोड़ा ना वहां गए ऐसे करके खड़े हैं, ऐसे करके और ऐसे करके बोल रहे आगे बढ़ो, हरि बोल, कृष्ण जन्माष्टमी की जय, बांके बिहारी लाल की जय, बोलो जय जय श्री राधे। इसका क्या करोगे? जीरो। थोड़ी सी कृपा मिल जाएगी, इससे ज्यादा कुछ नहीं। जन्म मृत्यु पार ही नहीं होगा। जितना मर्जी दर्शन कर लो, उसका जन्म मृत्यु पार नहीं हो सकता जब तक वो भगवान से मिलने की प्रक्रिया में नहीं आता। मिलना होता है शास्त्र के थ्रू, और जो इस प्रोसेस से ही बाहर हो गया वो खत्म। समझ लो उसका पहला दिन आ गया, फॉल डाउन का स्टार्ट हो गया, या चीटर हो गया। भगवान को चीटर भी पसंद नहीं है, चीटिंग करने वाले, कि पढ़ भी रहा है और चीटिंग भी कर रहा है। कई लोग भागवत कथाएं कर रहे हैं, पढ़ भी रहे हैं, चीटिंग भी कर रहे हैं। ऐसे लोगों का क्या फायदा? पढ़ रहे हैं प्रभु जी हम बड़ी शास्त्र पढ़ते हैं, बड़े ज्ञानी हैं। अरे ज्ञान क्या है आपके अंदर? पहला ही चीज ये है कि भक्त को हम्बल होना चाहिए और चीट नहीं करना चाहिए। अगर आप चीटर हो, आपसे कोई सीखेगा क्या? इसलिए भगवान से मिलने और दर्शन करने में डिफरेंस है, ठीक है। तो इस तरह से हमें जब हम जाएं तो हमें इस भाव से जाना चाहिए कि मैं जन्माष्टमी में भगवान से मिलने जा रहा हूँ। ये होता है सही रूप से। और मिलना केवल भगवान के मंदिर में जाके नहीं होता, ये शास्त्र भी मिलना ही है। जब एक लड़की एक लड़के को लव लेटर लिखती है तो कितना खुशी होती है ना, या मैसेज लिख के भेजती है WhatsApp पे, हाय जानू, you are looking so sweet, <laughs> ऐसे ही भेजती है। तो उसमें व्यक्ति खुश हो जाता है, अरे यार मेरे को ना इसने जानू बोल दिया आज, ऐसे करके बोल दिया। अंदर ही अंदर लड्डू फूटता है व्यक्ति के अंदर। होता है या नहीं होता? बहुत ज्यादा होता है। आप सोचो एक मैसेज पढ़ के अंदर ही अंदर लड्डू फूटने लग गया आपको, और जब आप भगवान के बारे में पढ़ोगे तो क्या भगवान खुश नहीं होंगे? बहुत खुश होते हैं भगवान।
अगर आप जन्माष्टमी रख रहे हो, व्रत रख रहे हो, जो भी है हो, नए हो, अगर आपके पास बुक है, शास्त्र है, पढ़ो, अपनी सेवा छोटी कर दो, माला सोलह करो, अगर एक्स्ट्रा टाइम है एक्स्ट्रा कर लो, कृपा क्योंकि माला में बहुत ज्यादा है, मगर पढ़ो। जब आप पढ़ोगे आपके माला का भाव बहुत डिफरेंट होगा, माला के वही बदल जाएगा, माला करने का अलग ही उसके भाव से आप माला जपोगे, चाहे उसमें मन इधर उधर इधर उधर इच्छाओं के साथ दौड़ भी रहा हो, मगर माला करने का भाव अच्छा रहता है जो रेगुलर पढ़ता है या सुनता है। जो नहीं पढ़ता सुनता, जिसके पास समय नहीं है, बहुत बिजी है, इलॉन मस्क है, है ना, उनने बहुत सारे उसने काम खोले हैं, अपने मल्टीपल बिजनेसेस खोले हैं, उसके पास टाइम नहीं है, तो वो फिर बेचारा क्या कर सकता है। अगर आप इतने बिजी हो, इलॉन मस्क को उसको टक्कर देने वाले हो, तब तो ठीक है कि हाँ हम बोल सकते हैं हाँ अभी इनके पास टाइम नहीं रहता, बेचारे बहुत बिजी हैं, बड़ी कंपनी चलाते हैं। अरे आपको बनाना पड़ेगा, भौतिक संसार तो है ही ऐसा, वो आपको लपेटेगा, मगर आपको बनाना पड़ेगा कहीं ना कहीं। और अब कैसे बनाना है, यहीं पे काम आती है गाइडेंस। यहीं पे हमें भक्त चाहिए होता है कि मैं अपना टाइम कैसे मैनेज करूं, कहाँ पे पढ़ूं, यहाँ पढ़ लूं, मेट्रो में पढ़ लूं, मेट्रो में चैन कर लूं, चलते फिरते कर लूं, मैं बाहर जाता हूँ फोन में पढ़ लूं, अच्छा मेरे पास कुछ भी नहीं है, मेरे को कुछ स्क्रीनशॉट ही भेज दो, कुछ ना कुछ तो कुछ तो लगोगे, मगर यहीं पे गाइडेंस की काम आती है। और इस गाइडेंस से जो दूर हो जाए वो फिर गया। इसलिए कृष्ण कथा में रुचि होनी चाहिए, ये भक्त का गुण होता है, बहुत बड़ा गुण है। इतने सारे लोग जो आप देख रहे हो जन्माष्टमी में आ रहे हैं, भगवान इन पे कृपा तो कर रहे हैं, मगर सच्ची कृपा वो है जो उनको कृष्ण कथा तक ले आए, कहीं ना कहीं वो जुड़ के सीखें प्रॉपर वे में। आगे हम बढ़ेंगे आठ नंबर श्लोक पे। आठ और नौ ये दो श्लोक एक साथ में है। फिर हम टेंथ नंबर, बस दस श्लोक लेंगे आज के। ना एव किंचित करोमि इति युक्ता मन्यते तत्विता पश्यन् शृण्वन् स्पृशन् जिघ्रन् अश्नन् शृण्वन् स्पर्श जिघ्रन् अश्नन् गच्छन् स्वप्न श्वसन। ठीक है, इस नेक्स्ट है इसमें श्लोक नंबर नौ। प्रलपन विसर प्रलपन विसृजन घृणन उन्मिशन निमिशन अपि इंद्रियाणि इंद्रिय अर्थेषु वर्तन्ते इति धारेण। आगे आता है दिव्य भावनामृत युक्त पुरुष देखते। अब ये भक्त का गुण है, जो शुद्ध भक्त है उसका गुण क्या होता है? देखते, सुनते, स्पर्श, छूते हुए, सूंघते हुए, सूंघते हुए, खाते हुए, ये तो सबका फेवरेट है, खाते हुए, चलते फिरते, सोते हुए, सांस लेते हुए, भी अपने अंतर में सदैव यही जानता रहता है। हर काम को करते हुए बोला गया है कि वास्तव में वह कुछ भी नहीं करता। बोलते, त्यागते, ग्रहण करते या आंखें खोल कर, बंद करते हुए भी वह यह जानता रहता है कि भौतिक इंद्रियां अपने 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 विषयों में प्रवृत्त है और वह इन सबसे पृथक है। यानी कि हम कुछ नहीं कर रहे, वह जानता है कि वह वास्तव में कुछ नहीं कर रहा। यहाँ तक कि कई लोगों को जिनको सुनते हुए नींद आती है तो बताया जाता है उनके ऊपर एक देवी होती है, एक होती है तंद्रा, एक होती है निद्रा। तो तंद्रा क्या करती है, वो उनकी आंखों को ऐसे ले आती है सुनते सुनते, अभी नींद नहीं आई है, आने वाली है, तो ये तंद्रा। अगला आता है निद्रा, वो आंखें पूरी बंद करवा देगी और ऐसे करके सुला देगी और बड़ा आनंद से व्यक्ति सोता है। तो ये दो काम सबसे पहले होते हैं। मगर यहीं पे पता चलता है कि हम कुछ भी नहीं कर रहे अपना। हम जो हैं, हम तो प्रकृति के नियमों के द्वारा इतने बंधे हुए हैं और हम अपने आप को कह रहे हैं हम इंडिपेंडेंट हैं। इस संसार में कोई इंडिपेंडेंट नहीं हो सकता, सब के सब हम बंधे हुए हैं, कहीं ना कहीं जंजीरों से बंधे हुए हैं। हर चीज के लिए हम प्रति बंधे हुए हैं। सांस का हमें कर्जा चुकाना है, धूप का हमें कर्जा चुकाना है, ठंड लग रही है पेड़ के नीचे आ गए, बारिश हो रही है कहीं पे खड़े हो गए पेड़ के नीचे, इसका कर्जा चुकाना पड़ेगा। हर चीज का हमारे ऊपर वो है। तो जो शुद्ध भक्त है वो जानता है हर समय, चाहे वो खा रहा हो, पी रहा हो, वो हो, हर चीज में वो भगवान का दर्शन करेगा। और वह व्यक्ति यह भी जानता है कि बोलते, त्यागते, ग्रहण करते, आंखें खोलते बंद करते हुए वह ये जानता रहता है कि भौतिक इंद्रियां अपने अपने विषयों में प्रवृत्त है। भौतिक इंद्रियों का काम है कुछ ना कुछ ये लगी रहेंगी और वह इन सबसे पृथक है। हम ये सब नहीं है, ये शुद्ध भक्त का गुण है। नहीं तो हम तो अभी अपने आप को शरीर ही मानते हैं, हम अपने आप को ज्यादातर आत्मा कहाँ मानते हैं, बोलते हैं पर मानना zero by zero. Tenth number श्लोक में करते हैं, चलते हैं। आज का लास्ट श्लोक रहेगा ये, नेक्स्ट ग्यारह नंबर से फिर हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। तो ये है भ्रमणी आदाय कर्माणि संगम त्यक्त्वा करोति या लिप्यते ना सह पापेन पद्मपत्रम इव अंभसा। जो व्यक्ति कर्म फलों को परमेश्वर को समर्पित करके आसक्ति रहित होकर अपना कर्म करता है, परमेश्वर को अपना जो भी आउटकम आ रहा है वो भगवान को दे दो उसका क्रेडिट, केवल बोलना नहीं है, सच में करना पड़ेगा। कर्म फलों को परमेश्वर को समर्पित करके आसक्ति रहित होकर कर्म करता है, आसक्ति नहीं रखनी इन सब चीजों से, वह पाप कर्मों से उसी प्रकार अप्रभावित रहता है जिस प्रकार कमल पत्र जल से अस्पृश्य रहता है।
तो यहाँ पे भगवान कह रहे हैं जैसे एक लोटस होता है, लोटस के आसपास पानी होता है। आपने देखा है कमल कहाँ पे खिलता है? कीचड़ में। और कमल कभी गीला नहीं होता। आप कमल को ऐसे करके तोड़ो, उस पर पानी नहीं होता। हालांकि वो उगता भी पानी में ही है, मगर उस पर कभी भी पानी नहीं होता, गंदगी नहीं होती कि कीचड़ का पानी कोई जबरदस्ती डाल दे अलग बात है, मगर कमल में नहीं होता पानी। कमल अब ऐसा आएगा, एक उसकी डंडी होगी, ऐसा करके खड़ा रहेगा, आप उसको ऐसे करके तोड़ लोगे, यूं ऐसे करके तोड़ लिया। मगर कमल जो होता है ना पे कीचड़ आता है ना पानी आता है। ऐसा ही यहाँ पे बताया गया है कि भक्त होता है जो व्यक्ति कर्म फलों को परमेश्वर को समर्पित कर देता है और आसक्ति रहित रहता है और उस प्रकार कर्म करता है, ऐसा व्यक्ति होता है लोटस की तरह। उसको बाहरी रूप से दुख आ रहे होंगे, पानी आ रहा होगा, कीचड़ आ रहा होगा, मगर वो कमल की तरह खिलता रहेगा, चुपचाप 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 रह के खिलता रहेगा, सारी परिस्थितियों को झेलता हुआ, आसक्ति अटैचमेंट्स नहीं बनाएगा। ऐसा व्यक्ति क्या होगा? पाप कर्मों से उसी प्रकार अप्रभावित रहेगा, उस पर पाप कर्म उसको छू भी नहीं पाएंगे। पाप जो है ना, ऐसे लोगों को नहीं छू पाते जो इस तरह से रहते हैं। एग्जाम्पल एक लोटस का यहाँ पे दिया गया। तो हमें कैसा रहना है? हम अपने कर्म भी करें, उसको छोड़े भी ना, त्यागी भी ना बने पूरी तरह से कि छोड़ दिया सब कुछ। तो हमें अपने कर्म भी करने हैं और भगवान को समर्पित भी करना है। इसका मतलब बोलना नहीं है कि मैंने हे भगवान thank you, आप ही की वजह से आ रहा है पैसा, ऐसे बोलने से काम नहीं चलेगा, करके दिखाना पड़ेगा। हरे कृष्णा। तो कोई भक्त कॉल कर रहे हैं, अभी कॉल ना करें, तो अब मैं इसको कनेक्ट कर रहा हूँ। अभी कोई भी भक्त कॉल ना करें, अगर कॉल करेंगे तो क्लास अटक जाएगा। ठीक है, तो ये था आज का दसवां नंबर श्लोक। तो यहाँ पे केवल बोलना नहीं है, हमें सच में भगवान के लिए कुछ ना कुछ ऐसा कर्म करना है और भगवान के लिए अपना त्याग, अपने कर्म फलों का त्याग करना है। ये सही रूप से भक्ति है। यहाँ पे यही बताया गया, और उसको पाप से मुक्ति भी मिलेगी। तो अपने जो कर्म है उसको त्यागो मत, यही आज का उद्देश्य है। अपने कर्म करते रहो, भगवान की सेवा में लगे रहो, कुछ भी हो जाए अपना कर्म मत त्यागना। और कुछ भी हो जाए, ऐसा भी ना हो कि बहुत ज्यादा आसक्त हो जाना, ना अटैच होना ना डिटैच, अनअटैचमेंट।
जो है उसे सेवा में लगाओ और जो आ रहा है उससे अटैच मत हो। अब कैसे होंगे इसका प्रोसेस आने वाले चैप्टर्स में और आने वाले श्लोकों में पता चलेगा, मगर हमें इस प्रोसेस में लगे रहना है। अनअटैचमेंट का जो मिडल पाथ है इसको आने में समय लगेगा कि सब कुछ होते हुए भी उनसे अटैच ना होना, ये कैसे करेंगे, तो ये धीरे धीरे आपको पता चलेगा। ये था bhagavadagita के दस श्लोक आज जो हमने कवर करे हैं। अब हम क्वेश्चन आंसर को लेंगे, ठीक है। अब इसमें कुछ भक्तों के वो भी हैं, मैं एक बार ही ले लेता हूँ। क्वेश्चंस जो हैं यहाँ पे बताया गया है। दीप कौशिक माता जी का क्वेश्चन है, प्रभु जी कृष्ण जी का रंग ही श्याम वर्ण है और उन्हें के रूप के लिए सब क्रेजी हैं। हाँ जी माता जी। आनंदा माता जी लिख रही हैं मिलना इज एट पर्सनल लेवल, बिल्कुल ठीक है। यहाँ पे हमने क्वेश्चन किया था कि दर्शन और उसमें उसमें क्या फर्क है, दर्शन में और जाके मिलने में, ये पर्सनल लेवल होता है, पर्सनल कनेक्शन होता है भगवान से, तब हम बोलेंगे कि मैं मिलने जा रहा हूँ या भगवान से मिल रहा हूँ। भाव का डिफरेंस है। देवेंद्र पांडे प्रभु जी बिल्कुल सही लिख रहे हैं। हनुमान प्रजापति प्रभु जी पूछ रहे हैं, प्रभु जी क्या इस श्लोक में 5.8 एंड 9 में आत्मा से रेफरेंस है कि आत्मा से मिलता जुलता है क्वेश्चन 5.8 9 इनडायरेक्ट वे में है, डायरेक्ट नहीं है, डायरेक्ट नहीं है क्योंकि इसमें लिखा है ग्रहण करते, आंखें खोलते बंद करते हुए भी यह जानता है कि भौतिक इंद्रियां अपने विषयों में प्रवृत्त हैं और वह इन सबसे पृथक है। मतलब हम भौतिक इंद्रियां, ये शरीर नहीं है। इनडायरेक्ट वे में यहाँ पे आत्मा के बारे में भी बताया गया है, ठीक है। और यहाँ पे है प्रभु जी सांख्ययोग एंड भक्ति योग में डिफरेंस थोड़ा डिटेल में बता दीजिए। सांख्ययोग और इसमें बताया जाता है इजी वर्ड्स में, सांख्ययोग संख्या पूर्वक आत्मा का ज्ञान, ये सांख्ययोग है। आत्मा का भी ज्ञान, भौतिक संसार का ज्ञान, ये सब उनमें दिया गया। भगवान कपिल ने बताया कैसे जो होते हैं माता पिता, उन दोनों के बीच में संभोग होता है, क्या गर्भधारण संस्कार होता है, फिर अगर कई लोग नहीं करते तो कैसे वो हो जाता है, और उसके बाद जो जाता है अंदर जो सीमेन होता है, सीमेन के बाद वो कैसे कैसे डेवलप होता है, डेवलप होने के बाद कैसी उसकी चेतना रहती है, लड़का होगा लड़की होगी, ये सब चीजें बहुत मैटर करती है। और यहाँ तक तो उन्होंने बहुत सारी चीजें बताई कि कैसे उसको कष्ट होता है पहले महीने, दूसरे महीने, तीसरे महीने बच्चे को माँ के पेट के अंदर, उसमें एक एक आत्मा का डिटेल में ज्ञान है कि कैसे कैसे आता है। और ये सारी चीजें उसमें आपको डिटेल में मिलेंगी। तो ये है सांख्ययोग। Bhagavadagita में ये चीजें डायरेक्ट ना बता के वैसे वे में है कि हम जीवात्मा है, शरीर हमसे अलग है, हमारे ऊपर ये पांच इंद्रियां हैं, ज्ञान इंद्रियां, पांच कर्म इंद्रियां, यानी शरीर है पांच तत्वों का बना हुआ, और इसके अंदर मन बुद्धि अहंकार है, और मन बुद्धि अहंकार के अंदर छोटी सी आत्मा है। ठीक है, थैंक यू मधुर माता जी, थैंक यू प्रीति माता जी। मीन्स आत्मा का जो योग धर्म है वो सांख्ययोग है, आत्मा का ज्ञान सांख्ययोग है। आसान शब्दों में आत्मा का डिटेल्ड ज्ञान सांख्ययोग। ठीक है, आत्मा का जो धर्म है वो भी बताया जाता है सांख्ययोग में कि हमारा अंतिम लक्ष्य विष्णु प्राप्ति है। ठीक है, वैशाली मान्य माता जी,
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्णा माता जी।
अ, प्रभु जी अगर श्री कृष्ण ही भगवान है, देवी देवता भगवान नहीं है, तो वो देवी देवताओं को बनाया क्यों गया है और उन्हें यू
यही तो हमने पिछली क्लासेस में बताया, उन्होंने इसलिए बनाया ऐसे एक मिनिस्टर होता है, हम प्राइम मिनिस्टर आपको कितना दिखते हैं काम करते हुए, फ्लैग होस्टिंग हो रही होती है या ऐसे जाते हैं ऐसे, <laughs> इसके अलावा तो आप उनसे ज्यादा नहीं देखते, जनरली तो नीचे के लोग ही काम करते हैं। तो वैसे ही भगवान है और देवी देवता है। भगवान को कोई काम करने की जरूरत ही ना पड़े, आराम से लेटे रहते हैं ऐसे करके विष्णु की तरह।
और प्रभु जी कल भगवान को अन्न का भोग लगाया जा सकता है क्या जन्माष्टमी?
हाँ, भोग तो लगा सकते हैं, भगवान का फास्ट नहीं है, फास्ट हमारा है, आप उसको अन्न का भोग लगा के नेक्स्ट डे उससे फास्ट को कंप्लीट कर सकते हो।
और कल तुलसी तोड़ सकते हैं क्या?
हाँ, ले सकते हैं, तुलसी
तोड़ सकते हैं क्या मगर?
तोड़ सकते हैं, जन्माष्टमी में क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं है, ले सकते हैं, तोड़ भी सकते हैं, खा भी सकते हैं।
ठीक है प्रभु जी, यही क्वेश्चन थे।
यश माने प्रभु जी,
हरे कृष्णा प्रभु जी, आज की क्लास बहुत अच्छी थी और सभी भक्तों को आने वाली जन्माष्टमी की बहुत सारी शुभकामनाएं।
थैंक यू सो मच प्रभु।
मेरा एक क्वेश्चन है इससे, जो आपने बताया सांख्ययोग अगर भौतिक संसार का संख्यापूर्वक ज्ञान है, तो जो हम पढ़ते हैं चौदह लोकों के बारे में, जहाँ पे सारे चौदह लोक आते हैं, और जो ब्रह्मांड के ऊपर लेयर्स के बारे में पढ़ते हैं जो एलिमेंट से बने अर्थ, वाटर, फायर, एयर वगैरह ये सब, तो क्या ये भी इसमें ही आता है सांख्ययोग में?
हाँ हाँ, सांख्ययोग में आत्मा का ज्ञान है, मगर ये लोकों का जो ज्ञान है ना, ये भक, ये आपको भागवतम में मिलेगा, ब्रह्म संहिता वगैरह।
हम्म।
ये सांख्ययोग में आत्मा का ज्ञान है कि कैसे आत्मा इस संसार में आके तड़पते तड़पते कंटिन्यूअस बर्थ एंड डेथ में बढ़ता बढ़ता बढ़ता, फिर अगला जन्म, फिर बूढ़ा हो जाता है, फिर अगला जन्म, फिर दोबारा से किसी पशु योनि में चले जाता है, ऐसे चले जाता है। तो ये सारी चीजों का ज्ञान है। मगर अगर आप ऐसे पूछोगे चौदह लोगों का ज्ञान, ब्रह्मांड का ज्ञान, ये फिर भक्ति योग में आता है। तो कुछ टॉपिक इसी में है, कुछ टॉपिक इसी में है, कुछ टॉपिक Gita में है, कुछ भागवतम में है, इस तरह से चलता है। मगर दोनों का लक्ष्य एक ही है, भगवान कृष्ण।
ओके, इसका मतलब ये आत्मा की जर्नी होती है और इसमें भौतिक संसार इसलिए बोला होगा क्योंकि आत्मा भौतिक संसार में ही ये सब चीजें करती है।
हाँ, इसमें तत्व बताए गए कैसे शरीर बनता है, कितना टाइम लगता है शरीर को बनने में, आत्मा के ऊपर जो शरीर आता है उसको मिलता है माँ के गर्भ में, कैसे बनता है, वो धीरे धीरे करके बनता है, वो डिटेल बहुत ऊपर उसमें दिया हुआ है भागवतम में।
हम्म। ओके प्रभु जी, यही क्वेश्चन था। बहुत अच्छी थी क्लास प्रभु जी, हरे कृष्ण।
Thank you Prabhu ji, Hare Krishna. Thank you Deep Kaushik Mata ji. Prabhu ji, according to you please tell how to celebrate Krishna Janmashtami. तो जन्माष्टमी जो है कैसे मनानी चाहिए? सबसे पहले आपको सुबह उठना चाहिए। जो लोग लेट उठते हैं उनको कोशिश करनी चाहिए मैं चार बजे उठूं। पहला आपका स्टार्टिंग ही अच्छी होनी चाहिए। जो चार बजे नहीं उठ सकता, हेल्थ इशू है, पाँच, छः, साढ़े छः, सात उठो, उठ जाओ बस। ऐसा ना हो कि सोते रह गए पूरे दिन, उठे ही नहीं, व्यक्ति उठ ही नहीं रहा। तो पहला है उठना चाहिए, भगवान को प्रणाम करना चाहिए, प्रेयर करनी चाहिए, आरती करनी चाहिए, भगवान को बोलना चाहिए। जैसे हम अपने घर वालों को बोलते हैं हैप्पी बर्थडे टू यू, ओहो हैप्पी बर्थडे टू यू, आह, ऐसे करके हम अपने अपने गाने गाते हैं। रात के बारह बजे केक काट कर, कर करते हैं और भगवान को इस तरह से, बस केक, भगवान को केक वगैरह कुछ नहीं चाहिए। आप उठ जाओ, उनको बोलो आपका जन्म दिवस की बहुत बहुत भगवान आपको, आप इतनी लीलाएं करते हो, आपका जन्म तो दिव्य है, हमारा आपने तो कोई जन्म लेने की जरूरत थोड़ा ना है, मगर हमारे लिए, हमारे को लीला दिखाने के लिए, ये सब करने के लिए आते हो, नहीं आज हम इसलिए फेस्टिवल मना रहे हैं तो हमें आनंद आ रहा है। ऐसे करके उनको थैंक यू करना चाहिए, उनको विश करना चाहिए जन्माष्टमी पे। और उसके बाद जब आरती और ये सब चीजें हो जाए, फिर अपना जो रेगुलर चीजें होती हैं जैसे भोग लगाना या फिर चैंटिंग करना, चैंटिंग करें। और सबसे मेन है ग्रंथ भी जरूर पढ़ें, चैंटिंग और ग्रंथ, ये दो चीजें जरूर करें, ये सबसे बड़ी सेवा है। ये नहीं हो पा रही तो बाकी सेवा कम कर सकते हैं, ये दो तो चीजें करनी चाहिए, क्योंकि यही दो हमारे को इस संसार से सबसे पहले मुक्त करेंगी। और बाकी भगवान का श्रृंगार कर सकते हो, टाइम है जल्दी उठ के कर लो, नहीं कर सकते तो इवनिंग में कर लो, जिसने आज कर लिया तो भी अच्छा है, एक दिन पहले कर लिया तो भी अच्छा है। और रात के बारह बजे अगर आपके घर में फोटो है या कुछ है, भगवान के लड्डू गोपाल है, कोई भी भगवान है, राधा कृष्ण है, जगन्नाथ जी है, जगन्नाथ भी तो कृष्ण ही है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना चाहिए। आप उनको स्नान कराओ, राम भी तो कृष्ण ही है, कोई डिफरेंस थोड़ा ना है, गौर निताई भी कृष्ण है, आप उनको कराओ, भगवान को वो करा के उनको चरणामृत से नहलाओ और उसके बाद चरणामृत पी सकते हैं इस तरह से। और उसमें दही होती है, क्या ले सकते हैं? ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चरणामृत की दही को मना नहीं होता, चरणामृत में जो दही डलती है, ये सब चीजें ले सकते हैं। और बाकी आप क्या कर सकते हो, मंदिर में दर्शन करने के लिए जा सकते हो, बहुत लोग जाते हैं। हम दर्शन बोल रहे हैं ताकि लोगों को कंफ्यूजन, मिलने का मतलब कहेंगे कौन सा भगवान बोला आपने मिलने के लिए, तो लोग वृंदावन चले जाएंगे टैक्सी पकड़ के, बोलेंगे ये वाले भगवान जो आपने बोले थे हम इनसे मिलने आए थे। तो वहां नहीं जाना है, हमें भगवान से मिलना है, अपने पास के मंदिर में जाए, वहां भगवान को दर्शन करें, मिले, और जो कुछ ले जाना चाहे ले जा सकते हैं।
इस तरह से आप करो, भगवान के लिए कोई अच्छा अच्छा बनाओ। जब हमारे घर के किसी मेंबर का बर्थडे होता है, सबसे ज्यादा उसको क्या खुश करता है? खाना। तो भगवान को खूब सारा बनाओ, और अगले दिन आपने ही तो भगवान का प्रसाद पाना है, तो खूब सारी चीजें जो बनाओगे अगले दिन फास्ट ब्रेक कर सकते हैं। अगले दिन प्रभुपाद जी का अपीयरेंस डे है, आविर्भाव दिवस है, तो उस दिन 12 बजे तक का फास्ट रखते हैं। तो जन्माष्टमी का फास्ट रात के 12 बजे नहीं कंप्लीट होता, तो वो फास्ट चलता है 26 तारीख को पूरा दिन चलेगा और 27 अगस्त को दिन के 12 बजे तक रहेगा। 12 बजे के बाद हम फास्ट को फिर पूरी तरह से कंप्लीट कर सकते हैं, पूर्ण कर सकते हैं, ब्रेक कर सकते हैं, मतलब अन्न खा के। इस तरह से फास्ट रहता है जन्माष्टमी। ठीक है, thank you Jyoti Pandey Mata ji. Devendra Pandey Prabhu ji कह रहे हैं प्रभुपाद जी के जन्म में फास्ट कैसे करें? बस इसी फास्ट को कंटिन्यू रहने दो जन्माष्टमी वाले, और अगले दिन जो है वही सब हमें करना है। बाकी प्रभुपाद जी के बारे में आप कुछ जो ग्रंथ है ये प्रभुपाद जी का ही ग्रंथ है, जो मर्जी आप पढ़ सकते हो, या उनकी लाइफ के बारे में पढ़ना है तो एक आती है बुक प्रभुपाद बायोग्राफी, प्रभुपाद भारत के आध्यात्मिक राजदूत, इंग्लिश में आता है Prabhupada messenger of supreme lord. अगर डिटेल में पढ़ना है और तो प्रभुपाद लीला अमृत वो पढ़ सकते हो या सुन सकते हो, ऐसा कर सकते हैं। और प्रभुपाद से तो प्रार्थना कर सकते हैं, उन्हीं के कारण तो हम भगवान को जाने हैं, वही नहीं होते तो फिर तो हम जीरो हैं। कौन सी जन्माष्टमी और कौन सा फेस्टिवल, उनसे तो सबसे पहले प्रार्थना करनी चाहिए। Thank you Komal Mata ji, thank you Hanuman Prajapati Prabhu ji. Prabhu ji अभिषेक 12 बजे शुरू करते हैं या उससे पहले? पहले भी कर सकते हो, 12 बजे जनरली किया जाता है क्योंकि भगवान का जन्म रात के 12 बजे हुआ था। Thank you Devendra Pandey Prabhu ji. तो अभी हम अनम्यूट करते हैं सभी भक्तों को और चैंट करते हैं हरे कृष्णा हरे
हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे
कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
श्री कृष्ण जन्माष्टमी महामहोत्सव की जय, कृष्ण बलराम की जय, हरे कृष्ण महामंत्र की जय, की जय, श्रीला प्रभुपाद आविर्भाव दिवस की जय,
हरे हरे। जय जय जय
जय।
जय।
ताई गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल।
हरि हरि बोल।
ओ।